बहुत समय पहले चिरंजीवी नामक किले में राजा मगधीरा रहा करते थे। उनकी बड़ी पुत्री का नाम चंद्रकला था और उनकी छोटी पुत्री यानी कि चिरंजीवी किले की दूसरी राजकुमारी चंद्रमुखी बेहद खूबसूरत थी। उनकी खूबसूरती के चर्चे पूरे गांव में फैले हुए थे। वह जहां भी जाती अपनी रोशनी से सभी लोगों को चकाचौंध कर देती थी। हालांकि चंद्रकला भी बेहद खूबसूरत थी, लेकिन चंद्रमुखी उनसे कई गुना ज्यादा खूबसूरत थी। गांव का हर व्यक्ति चंद्रमुखी की खूबसूरती से परिचित था और उनके होंठ गुलाब की तरह गुलाबी गुलाबी थे। आंखें बहुत बड़ी बड़ी और काली काली थी और बदन जैसे किसी महान चित्रकार की नायाब कला। राजकुमारी चंद्रमुखी के बारे में जितनी भी तारीफ की जाए वह कम ही रहती थी। किले में कभी भी कोई गड़बड़ी नहीं होती थी, क्योंकि राजा मगधीरा हमेशा हर घटनाओं का जायजा लिया करते थे और उन्होंने पूरी सुरक्षा किले में करवा रखी थी। उनकी प्रजा भी उनसे काफी संतुष्ट थी और उनकी नजर में राजा मगधीरा उनके लिए देवता के समान थे। लेकिन दुर्भाग्यवश कुछ ही दिनों बाद अजीब अजीब तरह की घटनाएं जिले में होने लगी थी। वह घटना क्या है यह आपको आगे पता चलेगा। एक दिन राजा मगधीरा किले के भव्य बगीचे में सेनापति रघुवीर के साथ किसी खास बात पर कुछ चर्चा कर रहे थे। तभी किले की एक दासी दौड़ते हुए आती है और लंबी लंबी सांस लेने लगती है।
अरे क्या बात है, तुम इतनी परेशान क्यों लग रही हो नंदिनी?
नंदिनी राजा मगधीरा की पत्नी रानी बागेश्वरी की खास दासी थी। वह रानी की बातें किसी को भी नहीं बताया करती थी और काफी वफादार और समझदार थी। गुस्ताखी माफ हो राजा जी, लेकिन आपको यह बात बतानी अभी जरूरी है, नहीं तो अनर्थ हो जाएगा। आप जल्दी से चलकर देखिए महाराज, हमारे किले की सबसे वफादार द्वारपाल सैनिक अग्रसेन बहुत ही ज्यादा जख्मी हो गया है और वह कुछ बातें किले के सभी लोगों के सामने बोल रहा है जो बिल्कुल असत्य व अजीब सी लग रही हैं। वह बार बार आपका नाम ले रहा है। वह कह रहा है कि महाराज को मरने से पहले कुछ बताएगा।
ठीक है, जल्दी से चलो, आखिर क्या हुआ है उसे?
सेनापति रघुवीर और राजा काफी चिंतित हो जाते हैं और जल्दबाजी में किले के दरवाजे के पास जाते हैं। वहां पर प्रजा के सभी लोग एकत्रित हो रहे थे और घायल अग्रसेन को नीचे लेटा हुआ देख रहे थे। अग्रसेन काफी दुख और दर्द से चिल्ला रहा था, लेकिन उसमें थोड़ी सी जान बची थी। साथ ही साथ वह कुछ बोल भी रहा था।
<laughs> महाराज आप आ गए, मैं आपका ही इंतजार कर रहा था महाराज। मैं मरने से पहले कुछ बातें बताना चाहता हूँ महाराज। हाँ, तुम ज्यादा कष्ट मत करो अग्रसेन, तुम्हें बहुत ज्यादा चोट आ गई है, तुम काफी जख्मी हो। बस हमें ये बताओ कि ये सब आखिर किसने किया है, हम उसे बिल्कुल भी नहीं छोड़ेंगे। महाराज, मुझे ये कहते हुए बहुत बुरा लग रहा है कि इस किले को किसी की नजर लग गई है। महाराज, वो नकाब लगाई हुई लड़की मेरी बेटी को भी लेकर चली गई।
मैं उसका चेहरा बिल्कुल भी नहीं देख पाया, लेकिन उसके शरीर से एक अलग प्रकार की खुशबू निकल रही थी। इस तरीके की खुशबू को मैं घर के आसपास छह सात दिनों से महसूस कर रहा था, लेकिन मुझे इस बात का बिल्कुल भी पता नहीं था कि वो सब काम किसी जादूगरनी का है। मेरी बेटी जब खाना बना रही थी तो अचानक से एक नकाब पहनी हुई लड़की पीछे से आई। उसने काले रंग के कपड़े पहने हुए थे। वो किसी बड़े पक्षी के जैसे लग रही थी, जैसे किसी पक्षी का भेष धारण किया हो उसने। उसने अपने दोनों हाथों को फैलाया किसी पक्षी की तरह और मेरी बेटी को अपने आगोश में ले लिया। उस समय मैं कमरे के अंदर प्रवेश ही कर रहा था कि मैंने ये सब देखा। मुझे तो बिल्कुल यकीन नहीं हो रहा था। मैंने उसे रोकने की कोशिश करी तो उसने मुझे अपने पंजों से जोर से मेरे सीने पर मारा, जिससे मुझे इतनी सारी चोट लग गई। आ!
इससे पहले कि अग्रसेन सारी बातें बता पाता, उससे पहले ही उसकी जान चली जाती है। राजा को काफी दुख होता है कि वह अग्रसेन की जान नहीं बचा पाए। वह बड़े से बड़े हकीम को बुलाते हैं, लेकिन कोई भी फायदा नहीं मिलता है। इस घटना के बाद पूरा राज्य एक बड़े भय में आ गया था और सभी लोगों को डर लग रहा था कहीं अगली बारी उनकी कन्याओं की तो नहीं है। सब लोग अपनी बहू बेटियों को घर से बाहर निकलने के लिए मना करने लगे। राज्य में इस तरीके की फैली हुई अफवाह तफरी से राजा मगधीरा बहुत चिंतित हो जाते हैं और सेनापति और राज्य के मुख्यमंत्रियों से इस काम के लिए सलाह मांगते हैं।
महाराज, ये तो वही नकाब वाली लड़की लगती है जो कि हमारे किले और राज्य की सुंदर कन्याओं को उठाकर ले जाती है और उसके बाद कुछ भी उन कन्याओं के बारे में पता नहीं चलता। महाराज महाराज आपने इस बात को जनता से छुपाने के लिए कहा था, लेकिन अब जनता को पता चल चुका है कि राज्य में किसी जादुई नकाब वाली औरत का साया मंडरा रहा है और वो इस किले की सुंदर कन्याओं को बिल्कुल भी नहीं छोड़ेगी।
इसके बाद राजा अपने सारे सैनिकों को हर जगह तैनात कर देते हैं और उन्हें उस जादुई नकाब वाली लड़की को पकड़ने के लिए आदेश देते हैं। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं, लेकिन लड़कियां कुछ दिन गायब नहीं होती। तभी अचानक एक मनहूस दिन आता है जब राजकुमारी चंद्रमुखी का कोई अपहरण कर लेता है और यह बात बिल्कुल जाहिर थी कि यह काम उसी जादुई नकाब वाली लड़की ने किया है। उस वक्त राज्य की सैर करने के लिए राजकुमारी सारथी अनुज किशोर के साथ रथ में बैठकर गई थी। इस घटना से पूरा राज्य महल सदमे में आ जाता है। उस समय राजा राजमहल में सभी राज्य मंत्रियों के साथ थे। तभी रानी बागेश्वरी रोते हुए राजा मगधीरा के पास आती है और फूट फूट कर रोने लगती है। राजा जी, ये क्या हो गया है? हमारी राजकुमारी को कोई उठा कर ले गया है। मैं उसके बिना एक पल भी नहीं रह सकती।
नकाब वाली जादूगरनी ने अनुज किशोर को भी मार दिया है। जल्दी से आप कुछ कीजिए और मेरी पुत्री को मेरे पास ले आइए, नहीं तो मैं अपने प्राण अभी त्याग दूंगी।
अरे रानी बागेश्वरी, आप ये कैसी बातें कर रही हैं? आपको अपनी जान देने की कोई जरूरत नहीं है। मैं उस नकाब वाली लड़की को तुरंत ढूंढ लूंगा और उसको जान से मार दूंगा। उसने मेरी पुत्री को मेरे महल से उठाने का दुस्साहस किया है, इसके लिए उसको बड़ी से बड़ी सजा दी जाएगी। आप बिल्कुल न रोए महारानी, बिल्कुल भी।
राजा जैसे तैसे रानी को संभालते हैं और उन्हें अपने कक्ष में भिजवा देते हैं। अब राजा के ऊपर यह बहुत बड़ी जिम्मेदारी आ गई थी कि किस तरह से उस नकाब वाली लड़की को पकड़ा जाए और अपनी पुत्री को भी उससे बचाया जाए। वह सेनापति रघुवीर और अपने बड़े पुत्र चंद्र किशोर के साथ मिलकर उसे बहुत जगह ढूंढते हैं, लेकिन राजकुमारी का पता नहीं चलता। कोई सबूत नहीं मिल रहा था जिससे कि उस नकाब वाली जादूगरनी का पता चल सके कि वह कहाँ रहती है। किसी को भी उसका नाम भी नहीं पता था, क्योंकि वह लड़कियों को लेकर किसी हवा में गायब हो जाती थी और उसके बाद कभी भी दिखाई नहीं देती थी। कुछ दिनों बाद महल की राज्यसभा में,
अब आप ही बताइए राज्य मंत्री मनोविजय, आपने तो बड़े से बड़े समस्याओं का हल निकाल डाला है। अब आपको इस समस्या का हल निकालना होगा। आप बिल्कुल चिंता न करें राजा मगधीरा, मैंने इस समस्या का एक उपाय सोच लिया है। हाँ राज्य मंत्री, जल्दी बताइए क्या उपाय है? आप आज ये घोषणा करवा दीजिए कि राजकुमारी चंद्रमुखी को जो कोई भी बचाकर महल में वापस लाएगा, बेशुमार दौलत दी जाएगी। साथ ही साथ उसे राज्य दरबार में एक खास जगह भी दे दी जाएगी। राज्य मंत्री मनोविजय, ये बहुत ही अच्छा उपाय आपने हमें दिया है। मैं आशा करता हूँ कि उपाय जरूर काम आएगा।
अभी शाम को पूरे राज्य में यह घोषणा करवा दी जाती है कि जो भी राजकुमारी को वापस लाएगा उसे बेहद बड़ा इनाम दिया जाएगा। तभी यह खबर सुनकर पार्थ नाम का एक जवान युवक राज दरबार में आता है, लेकिन द्वारपाल सैनिक उसे आने नहीं दे रहे थे। वह बार बार कुछ बोले जा रहा था।
राजा जी, मैं राजकुमारी जी को वापस लेकर आऊंगा। मैं बार बार महल में आपसे मिलने की कोशिश करता रहा, लेकिन किसी ने मुझे आपसे मिलने नहीं दिया। महाराज, जब उस दिन राजकुमारी जब राज्य की सैर के लिए निकली थी और उस जादूगरनी ने उन्हें अपने आगोश में ले लिया था, तब मैं वहीं पर था। मैं चुपके से ये सब देख रहा था। मैं उस वक्त काफी भयभीत हो गया था। मुझे पता है कि वो नकाब वाली जादूगरनी कहाँ से आई है।
तभी सेनापति रघुवीर उसे देख लेते हैं और उसकी बात सुनकर बिल्कुल आश्चर्यचकित हो जाते हैं। अगले एपिसोड में आपको पता चलेगा कि वाकई में पार्थ को यह पता है कि वह जादूगरनी कौन है और कहां से आई है। पार्थ नामक युवक किसी तरीके से राज्यसभा में आता है और राजकुमारी को बचाने के लिए आतुर होता है। साथ ही साथ वह यह भी दावा करता है कि उसने राजकुमारी का अपहरण होते हुए अपनी दोनों आंखों से देखा था। इस एपिसोड में हम जानेंगे कि क्या वाकई में पार्थ क्या क्या जानता है उस नकाब वाली जादूगरनी के बारे में और वह राजकुमारी को बचाने के लिए क्या क्या कर सकता है।
सेनापति रघुवीर तेज आवाज में,
द्वारपालों, छोड़ दो इसे, ये कुछ कहना चाहता है।
पार्थ जल्दी से राजा के पास जाता है और फिर से राजा को वही बात बताता है। सभा के सभी लोग बड़े आश्चर्यचकित थे और वह आगे कहता है,
महाराज, मैंने उसे पीछे से देखा था, वो साधारण लगी थी, मुझे उसका चेहरा नहीं दिखा। मुझे उसे देखकर जरा भी शक नहीं हुआ। मैंने सोचा कि वो राजकुमारी से साधारण तरीके से बात करने आई है, लेकिन जब वो राजकुमारी चंद्रमुखी को अपने आगोश में ले रही थी तब वो अपनी जगह से हटी तो उसने लाल नकाब पहना हुआ था। वो नकाब पहने हुए जादूगरनी काली माया जगह का नाम बार बार चिल्ला कर ले रही थी। मुझे पता है कि वो काली माया में ही राजकुमारी को कैद करके ले गई होगी, क्योंकि मुझे लगता है कि शायद वो उसका मुख्य निवास स्थान है। महाराज, जल्दी से किसी को वहाँ पर जाना होगा और राजकुमारी को बचाना होगा। शायद इसके बाद से चिरंजीवी महल में सुंदर कन्याओं का लुप्त हो जाने की घटना बंद हो जाए और साथ में एक अजीब तरीके की सुगंध पूरे माहौल में फैल गई थी।
सभी लोग यह सोच रहे थे कि एक साधारण सा दिखने वाला युवक कैसे राजकुमारी को उस नकाब वाली जादूगरनी के चंगुल से छुड़ा सकता है। वह अपनी बूढ़ी दादी के साथ एक पुरानी झोपड़ी में रहता था और छोटे मोटे काम करके अपना और अपनी दादी माँ का पेट भरता था। पार्थ दिखने में काफी भोला भाला, रंगोरा, कद लंबा और काफी सुंदर था, लेकिन उसकी सुंदरता के आगे उसकी बड़ी बड़ी बातें छोटी पड़ रही थी। तभी सभा में बैठे एक राजा, जिनका नाम अनंत पद्मनाथ था, जो कि राजा मगधीरा के काफी पुराने दोस्त थे, बोलते हैं,
अरे देखो, ये छोटा सा बालक हमें बताएगा कि कैसे राजकुमारी को बचाना है। <laughs> जाओ पुत्र, तुम अपने घर जाओ, ये तुम्हारे बस की बात नहीं है।
राजा मगधीरा भी सोचने लगते हैं कि ये साधारण सा दिखने वाला युवक कैसे मेरी बेटी को बचा सकता है और गुस्से में बोल उठते हैं,
अरे ओ मूर्ख बालक, तू यहाँ हमारा समय बर्बाद करने क्यों आया है? आप ऐसा मत कहिए महाराज, आप मुझ पर विश्वास रखिए। आप दूसरे सैनिकों को भी भेजिए राजकुमारी चंद्रमुखी को ढूंढने के लिए। मैं आपकी खोज को रोकने की बात नहीं कर रहा हूँ, आप अपने सैनिकों को भी भेजिए, लेकिन मैं भी आपकी बेटी को बचाने का वादा करता हूँ।
वहां पर महाराज अनंत पद्मनाथ का पुत्र अमर्त्य सेन भी बैठा हुआ था। वह पार्थ की इतने साहस से भरी बातों को सुनकर बहुत गुस्सा हो जाता है। दरअसल अमर्त्य सेन राजकुमारी चंद्रमुखी से बहुत प्रेम करता था और वह उसे शादी रचाना चाहता था। कुछ दिनों बाद ही उन दोनों की शादी की घोषणा महल में होने वाली थी, लेकिन ऐसा होने से पहले ही राजकुमारी का उस जादूगरनी ने अपहरण कर लिया।
तो ठीक है मूर्ख, फिर मैं तुझे चुनौती देता हूँ कि तू राजकुमारी को ढूंढ लेगा। तुझे क्या लगता है कि हम सभा में बैठे हुए लोग बेवकूफ हैं जो राजकुमारी की जान बचा नहीं पाएंगे? जब तूने राजकुमारी का अपहरण होते हुए देखा था तो तू कुछ क्यों नहीं कर पाया? राजकुमार, उस समय मेरे हाथ में कोई भी हथियार नहीं था और मुझे बिल्कुल भी नहीं पता था कि उस स्त्री का क्या विचार है। इतनी जल्दी हो गया सब कुछ कि मुझे पता भी न चला। गुस्ताखी माफ करना राजकुमार, लेकिन मैं भी राजकुमारी को बचाने का संपूर्ण प्रयास करूंगा और जरूरत पड़ी तो इसमें अपनी जान भी लगा दूंगा।
राजा मगधीरा चाहते थे कि उनकी फूल सी बेटी जल्दी मिल जाए, चाहे उसे पार्थ पकड़े या फिर राजकुमार अमर्त्य सेन या फिर कोई और। सभा में उपस्थित सभी लोग पार्थ के साहस और वीरता से भरी हुई की गई बातों की बड़ी प्रशंसा करते हैं। आगे यह देखना था कि क्या पार्थ इस काम में सफल हो पाएगा। और अगली सुबह सभी लोग राजकुमारी को बचाने के लिए काली माया जगह को ढूंढने के लिए निकल पड़ते हैं। सभी लोग उस समय काफी वीरता और साहस का प्रदर्शन कर रहे थे और अपनी सारी तैयारी में जुट गए थे। लेकिन देखना यह था कि कौन राजकुमारी चंद्रमुखी को उस नकाब वाली जादूगरनी के चंगुल से बचा लाता है। पार्थ अपनी दादी के साथ झोपड़ी में।
दादी माँ, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हमारे देवता समान राजा मगधीरा की सुपुत्री चंद्रमुखी का किसी नकाब वाली जादूगरनी ने अपहरण कर लिया है। अगर उन्हें समय पर ना बचा सके तो न जाने वो जादूगरनी हमारी राजकुमारी के साथ क्या कर दे। इसीलिए दादी माँ, मुझे आज्ञा दे कि मैं राजकुमारी चंद्रमुखी को सही सलामत चिरंजीवी महल में उनकी जान बचाकर राजा मगधीरा के सामने प्रस्तुत कर सकूं। इस वक्त मुझे आपके आशीर्वाद की बहुत जरूरत है।
ठीक है बेटा, लेकिन तू मेरा एक लौता सहारा है। मैं यह बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करूंगी कि मेरे पोते को कोई भी नुकसान हो। तू संभल कर जाना और जल्दी राजकुमारी को सुरक्षित उनके किले पर पहुंचा देना। मैं यहाँ तेरी सलामती की प्रार्थना करूंगी। तभी वहाँ पर सुकुमारी भी आ जाती है।
दादी माँ, बिल्कुल भी चिंता ना करें, आपकी देखरेख करने के लिए सुकुमारी हमेशा आपके साथ रहेगी। जब तक मैं वापस नहीं आ जाऊंगा ये यहीं पर रहेगी।
इसके बाद पार्थ का बचपन का दोस्त धनविजय वहाँ पर कुछ जरूरी सामान लेकर आ जाता है, जो कि पार्थ के साथ इस लंबे सफर में उसका साथ देने वाला था।
दादी माँ, आप बिल्कुल भी परेशान मत होइए, मैं इसके साथ हूँ। बस आप अपना आशीर्वाद हमारे सिर पर बनाए रखिएगा।
जरूर बेटा जरूर। माता रानी तुम दोनों को इस काम में सफलता प्रदान करे। बोलो जय माता रानी। सभी लोग साथ में माता रानी का जयकारा लगाते हैं और एक लंबे सफर के लिए निकल पड़ते हैं। पार्थ की दादी माँ माता रानी की बहुत बड़ी भक्त थी और उन्होंने माता रानी से उनके बेटे की सुरक्षा की प्रार्थना करी थी। तुम बिल्कुल चिंता मत करो, मैं तुम्हारी दादी माँ का ख्याल रखूंगी। अब आप लोग जल्दी प्रस्थान कीजिए।
ठीक है, अब हम चलते हैं दादी माँ।
वहीं दूसरी ओर लाल नकाब वाली जादूगरनी यह सब अपने जादुई कक्ष में अपनी शक्तियों के द्वारा एक बड़े से मिट्टी के घड़े के अंदर पार्थ को देखती है और पार्थ की सारी बातें सुन लेती है। उसकी बातें सुनकर वह जोर जोर से हंसने लगती है और हंसते हुए बोलती है, <laughs> अरे अरे अग्निवर्षा और जलकुमार, देखो तो यह मूर्ख लड़का मुझे मारने चला है। मैं भी देखती हूँ कि यह मुझे कैसे रोकता है। अरे रोकना तो दूर की बात है, पहले तू मेरी काली माया नगरी में पहुँच तो जा। <laughs> उसके बगल में ही जलकुमार और अग्निवर्षा खड़े थे। जलकुमार का नाम जलकुमार इसलिए पड़ा था क्योंकि वह अपनी शक्तियों से बाढ़ भी ला सकता था और हर जगह पानी पानी कर सकता था। वहीं दूसरी ओर अग्निवर्षा का नाम अग्निवर्षा इसलिए पड़ा था क्योंकि वह अपने मुंह और हाथ से किसी के भी ऊपर अग्नि की वर्षा कर सकती थी और दो मिनट में उसको राख बना सकती थी। अब देखना यह था कि पार्थ और उसका साथी इन सभी राक्षसों का सामना कर पाते हैं या नहीं। उन दोनों को तो बिल्कुल भी नहीं पता था कि उनके रास्ते में क्या क्या समस्याएं आने वाली हैं।
जी महारानी गौतमी, मैं भी देख रहा हूँ सब। ये तो ऐसे बातें कर रहा है जैसे कि मदिरा पी कर आया है। हा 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 हा। ये मूर्ख अभी हमारी शक्तियों से परिचित नहीं है।
इस समय जादूगरनी अपनी काली माया नगरी में अपने पुराने किले में है, जिसका रंग बेहद काला और, और झुर्रियों से भरी चमड़ी, पथरीला चेहरा है। उसी किले के अंदर यह सब लोग बात कर रहे हैं।
आने दीजिए महारानी, हमें भी खूब मजा आने वाला है।
पार्थ और उसका दोस्त धनविजय जंगल की ओर जाते हैं और वह दोनों जंगल के रास्ते से जा रहे हैं।
पार्थ, मैं तो चलते चलते बहुत थक गया हूँ, थोड़ा सा रुक जाते हैं। ये बताओ कि सबसे पहले हमें क्या करना है पार्थ? मैंने सुना है कि राजकुमार जैनेन्द्र के पास एक जादुई किताब है। अगर हम वो जादुई किताब उनसे ले लें तो हमें उस जादूगरनी के बारे में कुछ ना कुछ जरूर पता चल सकता है। और मैं इस जंगल में इसलिए आया हूँ क्योंकि राजकुमार जैनेन्द्र इस जंगल में अक्सर शिकार करने के लिए आया करते हैं और मुझे कहीं से पता चला है कि वो आज शिकार पर निकले हैं। महल में तो हमें कोई जाने नहीं देगा, इसीलिए ये अच्छा मौका है उनसे मिलने का।
राजकुमार की झाड़ियों के बीच से बहुत तेज चीखने की आवाज आती है और वह दर्द से कराहने लगते हैं। अगले एपिसोड में हम जानेंगे कि क्या वो राजकुमार जिनेंद्र थे या कोई और व्यक्ति, किस तरह एक आदमी दर्द से कराह रहा था। इस एपिसोड में आप दिखने वाले हैं किस तरह पार्थ राजकुमारी को बचाने के लिए किन किन समस्याओं का सामना करता है और कौन कौन सी बुरी शक्तियां उसके सामने आती हैं। जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ अंत तक।
हे भगवान, कौन दर्द में तड़प रहा है? चलो जल्दी धनविजय, जल्दी आओ।
उसके पास पहुंचते हैं तो देखते हैं कि वह राजकुमार जिनेंद्र थे जो दर्द से कराह रहे थे। राजकुमार एक हिरन को मारने के चक्कर में उसका पीछा करते करते अपने सैनिकों को पीछे छोड़ आए और अकेले ही उसका पीछा करने लगे थे। अनजाने में उन्होंने एक नाग के ऊपर पैर रख दिया और उस नाग ने राजकुमार के पैरों में डस लिया।
ये तो राजकुमार ही है, लगता है इन्हें किसी सांप ने डसा है। पार्थ, अब हम क्या करें बताओ? जल्दी कुछ करना होगा, नहीं तो राजकुमार की मौत हो जाएगी। पार्थ, इस समस्या का केवल एक ही उपाय है, मुझे राजकुमार के जहर को चूसना होगा, क्योंकि अभी तो कोई सेवा भी उपलब्ध नहीं है।
इसके तुरंत बाद पार्थ राजकुमार के पैर के सांप का डसा हुआ जहर चूसने लगते हैं और थोड़े समय में उनकी तबीयत सुधरने लगती है। लेकिन वहीं दूसरी ओर पार्थ को चक्कर आने लगते हैं और वह वहीं बेहोश होकर गिर जाता है। राजकुमार होश में आने के बाद धनविजय से उसका और पार्थ का नाम पूछते हैं और अपनी जान बचाने के लिए धनविजय को शुक्रिया अदा करते हैं, लेकिन वह पार्थ के लिए चिंतित हो जाते हैं। तभी होश में आ चुके राजकुमार जिनेंद्र आसपास जाकर चारों ओर अपने द्वारपाल सैनिकों को जोर से आवाज देते हैं और कुछ देर में सैनिक वहां पर उपस्थित हो जाते हैं।
अरे महाराज, आप ठीक तो है ना? बताइए क्या हुआ, हम क्या करें? सैनिकों, जल्दी से इस नौजवान युवक को उठाओ और घोड़े पर बिठाकर मेरे महल की ओर ले चलो। आप भी चलिए नौजवान युवक धनविजय।
दोनों द्वारपाल सैनिक धनविजय और राजकुमार जिनेंद्र महल में पहुंच जाते हैं और पार्थ की अच्छे से देखभाल की जाती है। थोड़ी देर बाद एक हकीम को भी बुलाया जाता है और देखते ही देखते पार्थ की तबीयत शाम तक ठीक हो जाती है। जैसे ही वह होश में आता है, वह तुरंत ही राजकुमार से उस मार्गदर्शक जादुई किताब के बारे में पूछने लगता है।
गुस्ताखी माफ हो राजकुमार, लेकिन क्या मैं आपसे एक प्रश्न पूछ सकता हूँ?
<laughs> अरे आप ये कैसी बातें कर रहे हो पार्थ, आपने हमारी जान बचाई है। आप एक नहीं, जितने चाहे उतने प्रश्न पूछिए, हम खुशी खुशी जवाब देंगे।
क्या आप मुझे अपनी जादुई किताब के बारे में कुछ बता सकते हैं? आपको तो ये पता ही होगा कि मैं राजकुमारी चंद्रमुखी की खोज के लिए निकला हूँ।
राजकुमार बिना सोचे समझे उस किताब के बारे में पार्थ को बताने लगते हैं, लेकिन सबसे पहले वह अपनी दासियों को वहां से जाने के लिए कहते हैं ताकि कोई भी उनकी यह बातें सुन न पाए।
देखो नौजवान, इस वक्त तो ये पुस्तक मैं तुमको दे तो रहा हूँ, लेकिन ये पुस्तक तुम्हारा काम खत्म होने के बाद मुझे लौटा देना। ये किताब कोई साधारण किताब नहीं है। इस किताब की सहायता से कोई भी व्यक्ति इस दुनिया को जीत सकता है। ये किताब जिस व्यक्ति के पास भी होती है, ये उस व्यक्ति को उसके लक्ष्य तक पहुंचने का रास्ता बताती है और समय आने पर उचित बातों को अपने किताब के पन्नों में अंकित भी करती है। जैसे जैसे दिन बढ़ते जाएं, वैसे वैसे इसके पन्नों को खोलते जाना। ये मार्गदर्शक किताब तुम्हें मार्गदर्शन देती रहेगी।
राजकुमार धनविजय और पार्थ को अच्छे से भोजन करवा देते हैं और उसके बाद उनकी विदाई काफी अच्छे से करते हैं। महल से निकलने से पहले वे उस किताब के पहले पत्र को खोलते हैं तो उस किताब के पहले पन्ने में पश्चिम की ओर कृष्णा गांव लिखा होता है। वह दोनों चंद्रमुखी को ढूंढने के लिए पश्चिम की ओर उस गांव में ढूंढने के लिए निकल पड़ते हैं। चलते चलते वे दोनों एक नदी के पास पहुंच जाते हैं। वहां पर उन्हें एक बच्ची दिखती है जिसकी उम्र लगभग ग्यारह साल की होती है। उस दिन नदी में एक बिल्ली भी गिर गई थी और वह लड़की उस बिल्ली को बचाने का प्रयास कर रही थी, लेकिन वह इस काम में बार बार असमर्थ हो रही थी और परेशान हो रही थी। तभी पार्थ और धनविजय उस लड़की की मदद करने के लिए सोचते हैं।
बेटा आप हट जाइए, मैं आपकी मदद कर देता हूँ। वैसे आप यहाँ पर क्या कर रही हो और आपका नाम क्या है बेटा?
जी, मैं यहाँ पर पानी भरने के लिए आई थी, लेकिन मैंने देखा कि यह बिल्ली पानी में फंस गई है और डूब रही है, इसलिए मैं इसकी मदद कर रही थी। मेरा नाम अनुकला है।
कुछ ही देर में पार्थ और धनविजय उस बिल्ली को नदी से बाहर निकालते हैं, लेकिन इस चक्कर में वो इस किताब को एक पत्थर के ऊपर रख देते हैं और उसके बारे में भूल जाते हैं। तभी वहां पर एक बड़ा सा चील आता है जिसका नाम तौरज है। वह तेज हवाओं और झोंकों के साथ तेज आवाज करता हुआ उन सभी की तरफ उड़ता हुआ चला रहा था। पार्थ और धनविजय उसकी नीयत से बिल्कुल अपरिचित थे। तभी अचानक वह चील किताब के पास जाता है।
अरे देखो, ये हमारी किताब को ले जाएगा। पार्थ, कुछ करो।
इससे पहले कि पार्थ उस किताब को उठा पाता, उससे पहले ही वह चील उस किताब को लेकर रफू चक्कर हो जाता है।
अरे ये तो बहुत बड़ा अनर्थ हो गया।
तभी अनुकला पार्थ और धनविजय को उस चील का नाम बताती है और यह बताती है कि यह चील कोई साधारण चील नहीं है, बल्कि यह एक जादुई चील है जो इंसान का रूप भी ले सकती है और यह कृष्णा गांव से आई है। कृष्णा गांव का नाम सुनकर पार्थ काफी खुश हो जाता है और उस लड़की को वहां पर ले जाने के लिए बोलता है। दरअसल वह लड़की कोई साधारण लड़की नहीं थी, बल्कि जादुई नकाब वाली जादूगरनी थी। वह जानबूझकर पार्थ का ध्यान भटका रही थी ताकि वह चील उसकी किताब को वहां से लेकर चला जाए। साथ ही साथ एक भयानक रहस्य कृष्णा गांव से जुड़ा हुआ था। वह रहस्य यह था कि जो भी नवयुवक उस गांव की ओर जाता है वह कभी जिंदा वापस लौटकर नहीं आता। आखिर ऐसा क्यों था? लेकिन बेचारा पार्थ इन सब बातों से बिल्कुल ही अनजान था कि वह लड़की वही लाल जादुई नकाब वाली जादूगरनी है कि उसने उसके मुकाम तक पहुंचने से रोक रही है और वह उसके जाल में फंस जाता है। तो अनुकला उन दोनों को उस गांव में पहुंचा देती है और बोलती है,
यही वही गांव है, आपको अपनी किताब यहाँ से जरूर मिल जाएगी। अब मैं चलती हूँ।
उस लड़की के चले जाने के थोड़ी देर बाद वहां पर राजा जम्बोरिन के कुछ सैनिक आ जाते हैं और दोनों को घेर लेते हैं। वो भी उन दोनों को जबरदस्ती राजा के सामने प्रस्तुत कर देते हैं।
महाराज, हमने ऐसा क्या किया है जो आप जबरदस्ती हमें यहाँ पर ले आए हैं?
तभी वहां दोनों देखते हैं कि वह चील भी वहीं पर था। थोड़ी देर बाद राजा अपने सिर को हिलाते हैं और वहां पर उपस्थित दासियों को कुछ आदेश देते हैं। वहां पर कुछ सैनिक लोहे की कीलों को बिछा देते हैं।
इस पर तू चल के दिखा, तू अपनी जान बचा सकता है अपने इस जिगरी दोस्त के बदले में, अगर तू चाहे तो। <laughs>
पार्थ पहले से ही सीधा साधा, दोस्तों के प्रति वफादार और काफी ईमानदार युवक था। उसने अपनी जान से ज्यादा अपने दोस्त की पड़ी थी, इसलिए वह राजा के द्वारा बिछाई गई कीलों के ऊपर चल जाता है। उसके पैरों से काफी खून निकल रहा था, लेकिन वह अपनी बिल्कुल भी परवाह नहीं करता और भगवान का नाम लेकर आगे चलता ही जा रहा था। उसकी वफादारी देखकर राजा जम्बोरिन की आंखों में आंसू आ जाते हैं।
रहम मालिक, रहम रहम करें इस ईमानदार इंसान पर। आप ही देखिए ये कितना वफादार है।
सभी लोग बड़े ध्यान से पार्थ को देख रहे थे और अचंभे में पड़ गए थे कि कैसे कोई व्यक्ति इतना वफादार हो सकता है। आज तक जितने भी युवक इस गांव से आए हैं वह अपने दोस्तों को मार देते या फिर डर के मारे भाग जाते या उन्हें सफल ना होने के कारण राजा के द्वारा मरवा दिया जाता। राजा के यह सब काम करने के पीछे एक बहुत बड़ी वजह थी जो कि आगे पता चलने वाली थी। इसी बीच एक दासी चिल्लाते हुए सभा में आती है। महाराज, फिर से अनर्थ हो गया, फिर से एक बच्चा हमारे राज्य से गायब हो गया है। किस तरीके से पार्थ राजा जम्बोरिन द्वारा ली गई परीक्षा को स्वीकार करता है और कैसे अपने दोस्त की जान बचाता है। और तभी बीच में एक दासी आकर बहुत बुरी खबर सुनाती है।
हे ईश्वर, हमारी की गई एक भूल की इतनी बड़ी सजा पूरे गांव को क्यों मिल रही है? मेरी पूरी प्रजा दुखी है, अब क्या करूं मैं? अब तो कोई चमत्कार कीजिए प्रभु, मुझे आपकी सहायता की आवश्यकता है।
पार्थ ने अपनी परीक्षा पास कर ली थी, लेकिन वह काफी घायल भी हो गया था। इतनी चोट लगने के बाद भी वह दूसरों की भलाई का ही सोच रहा था। उससे राजा और उसकी प्रजा का यह सब दुख देखा ना गया और वह घायल अवस्था में ही बीच में बोल उठा।
महाराज, आखिर आप इतने दुखी क्यों हैं? मुझे बताइए, मैं आपकी मदद करूंगा। <laughs> मुझे माफ करना ये नेक दिल युवक, मुझे तुम्हारी परीक्षा लेनी पड़ी। मैं नहीं जानता था कि तुम इतने ईमानदार और अच्छे हो। परीक्षा लेने की कोई वजह थी। दरअसल हमारे गांव में रूपसा नाम की चुड़ैल ने कई सालों से कहर ढाया हुआ है। वो हमारे गांव के छोटे छोटे बच्चों को ले जाती है और उसे खा जाती है। वो चुड़ैल कई बार अपने दासों को साधारण भेष में भेज देती है और सजे दास बच्चों को बहला फुसला कर उठा कर ले जाते हैं। मुझे लगा कहीं तुम भी उनमें से एक ना हो। लेकिन महाराज, वो आपके राज्य के लोगों को ही क्यों परेशान करती है? क्या इसकी भी कोई वजह है? हाँ, इसके पीछे भी एक कहानी है कि वो यहाँ हम सबको परेशान करती है। दरअसल बेटा, ये बहुत पहले की बात है। हमारे गांव में रूपसा नाम की एक बेहद खूबसूरत युवती रहती थी। वो गांव के एक लड़के को अपना दिल दे बैठी थी, जिसका नाम भानुशाली था और उनके बीच गहरे संबंध थे। इसी वजह से वो शादी के पहले ही माँ बन गई। उसने कई दिनों तक तो किसी को भी ये बात नहीं बताई, लेकिन कुछ ही महीनों में उसकी सच्चाई पूरे गाँव वालों के सामने आ गई थी। गाँव वालों ने उसके ऊपर बहुत गंदे गंदे आरोप लगाए और मुझे बिना बताए ही उसकी जिंदगी का निर्णय खुद ही ले लिया। गांव वालों ने उसे एक पेड़ के नीचे रस्सी से बांध दिया और उसके ऊपर जोर जोर से पत्थरों से प्रहार कर उसको मार डाला और उस लड़के भानुशाली को कुएं में जिंदा ही फेंक दिया। और उस दिन के बाद से रूपसा हम सभी से अपने बच्चे और अपने पति की मौत का बदला लेती है। कुछ समय बाद एक तांत्रिक बाबा ने समस्या का हल मुझे बताया। उन्होंने मुझसे कहा कि कोई ऐसा नवयुवक जो कि मन से पवित्र हो, वफादार हो और जिसने कभी भी अपने जीवन में कोई पाप न किया हो, वो युवक ही रूपसा की जान ले सकता है। इसीलिए मैंने तुम्हारी परीक्षा ली थी और अब तुमने अपनी वफादारी का सबूत सबके सामने दे दिया है। अब तुम हमें उस चुड़ैल के चंगुल से बचा सकते हो। तुम ही हो वो नवयुवक, हमारी रक्षा करो पार्थ, हमारी रक्षा करो।
ये तो उसके साथ बहुत बुरा किया सबने, लेकिन वो भी तो गांव के सारे बच्चों को खा रही है, ये भी तो सही नहीं है। बस आप मुझे ये बताइए कि मुझे क्या करना होगा, उसका खात्मा कैसे करना है। मैंने सुना है अगर उसके पेट में जोर से वार किया जाए तो उसकी जान भी जा सकती है, क्योंकि जब वो मरी थी तो उसके पेट में बच्चा था। इसका मतलब ये है कि उसका पेट उसकी कमजोरी है, इसी से उसका अंत हो सकता है।
वहीं दूसरी ओर जादुई नकाब वाली जादूगरनी पार्थ को सफल होते हुए देख काफी आक्रोश में आ जाती है। <laughs> अरे मूर्ख, तू यहाँ तक आ तो गया है, लेकिन तू अब रूपसा चुड़ैल से बिल्कुल भी नहीं बच पाएगा। पार्थ की खूब सेवा करी जाती है और उसके घायल हुए पैरों में जड़ी बूटी का लेप लगाया जाता है। जैसे कि पहले बात हो चुकी है, अब पार्थ को ही कृष्णा गांव के लोगों को उस चुड़ैल के चंगुल से बचाना था। वह राजा से वादा करता है कि वह इस काम को अवश्य करेगा। उस चुड़ैल को मारने के लिए राजा पार्थ को एक चाकू जैसा हथियार देते हैं, जो अगले दिन ही पार्थ अपने मित्र के साथ चुड़ैल के ठिकाने पर जाने के लिए तैयार हो जाता है। गांव के सभी लोग उसका प्रोत्साहन बढ़ाते हैं और उसे सफल होने के लिए आशीर्वाद देते हैं।
धनविजय जल्दी चलो, हमें अपने काम को जल्दी अंजाम देना होगा। यहाँ से काम पूरा होते ही आगे बढ़ना है और राजकुमारी चंद्रमुखी को भी बचाना है।
दोनों घोड़े पर बैठकर उस चुड़ैल के ठिकाने में पहुंच जाते हैं। वहां उन्हें एक पुराना महल दिखाई देता है जो कि एकदम खंडर जैसा हो गया था। ये टूटा फूटा डरावना मकड़ी के जालों और मिट्टी से सना हुआ महल था। दोनों अंदर जाते हैं और वे दोनों बहुत देर तक उस चुड़ैल का नाम पुकारते हैं, लेकिन वह सामने कहीं प्रकट नहीं होती। तभी पार्थ को एक उपाय उसके मन में आता है।
अरे रूपसा, ओ रूपसा, मुझे तुमने पहचाना नहीं? मैं हूँ, मैं हूँ तुम्हारा भानुशाली। मेरा दूसरा जन्म हुआ है, मैं तुमसे ब्याह रचाने आया हूँ, तुम्हारे पास आया हूँ। कहाँ हो तुम? क्या तुम चाहती हो कि मैं वापस चला जाऊँ रूपसा?
भानुशाली का नाम सुनते ही रूपसा चुड़ैल काफी दुखी और भावुक हो जाती है। वह तुरंत उन दोनों के सामने आ जाती है। वह देखने में काफी भयानक लग रही थी। उसके बाल जमीन को छू रहे थे और नाखून दो फीट लंबे थे और उसके शरीर से एक अजीब तरीके की दुर्गंध भी आ रही थी।
क्या वाकई में तुम मेरे भानुशाली हो?
हाँ, मैं तुम्हारा भानुशाली हूँ। तुम मेरी आंखों में देखो, क्या तुम्हें मेरी आंखों में तुम्हारे लिए प्यार नहीं दिखाई देता?
वह ऐसे ही बहुत देर तक उसको लुभाने और अपनी बातों में उसको उलझाने की कोशिश करता है। वह पार्थ को उसे गले लगाने के लिए बोलती है। उस समय रूपसा चुड़ैल काफी भावुक हो गई थी और इसी बात का फायदा पार्थ उठा रहा था। पार्थ भी उसे गले लगा लेता है। वह जैसे ही उसे गले लगाता है, वह स्त्री के रूप में आ जाती है और फिर वह पहले की तरह बहुत खूबसूरत दिखाई देती है।
मुझे पता था भानुशाली, तुम जरूर आओगे। तुम सिर्फ मेरे हो। अब हम दोनों मिलकर इस गांव के सभी बच्चों को मार डालेंगे।
तभी मौका पाकर पार्थ उसे अपने चाकू से एक बार उसके पेट में वार कर देता है। वह चुड़ैल बहुत जोर जोर से कराहने लगती है। पेट में वार होने के कारण वह चुड़ैल कमजोर पड़ जाती है। वह इतना तेज चिल्लाती है कि उसकी आवाज के कारण तूफान आने लगता है और आसपास के पेड़ पौधे जोर जोर से हिलने लगते हैं।
तुमने इस गांव के बेगुनाह बच्चों की जान ली है। तुम्हें अब इस गांव के लोगों को परेशान करना छोड़ना होगा, अन्यथा मैं तुम्हें अभी मार दूंगा। अपनी जान बचानी है तो हमेशा के लिए इस गांव को छोड़कर जाना होगा। बोलो, मंजूर है? अभी तुम जिंदा हो।
हाँ हाँ, मुझे मंजूर है, मैं चली जाऊंगी, मुझे छोड़ दो।
तभी पीछे से गांव का एक युवक आता है और वह भी मौका पाकर उस चुड़ैल के पेट में दोबारा वार करने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन पार्थ उसे रोक लेता है।
अरे क्या करने जा रहे हो तुम? तुम ऐसे उसे नहीं मार सकते। ये काम मेरा है, इस काम को मुझ पर छोड़ दो। इस समस्या का समाधान मैं ही करूंगा।
देखो पार्थ, आप बहुत नेक दिल वाले हैं, लेकिन आप इस चुड़ैल को इस तरीके से नहीं छोड़ सकते। इस चुड़ैल का कोई भरोसा नहीं है, क्या पता ये फिर से गांव वालों को परेशान करे, जैसे हमेशा से करती आई है।
मैं मानता हूँ कि इस औरत ने सभी के साथ गलत किया है, लेकिन हम इस बात के लिए इसकी जान नहीं ले सकते हैं, क्योंकि गांव वालों ने भी इसके साथ गलत किया था। अगर ये वादा करती है कि इस गांव को हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर चली जाएगी, तो हम उसे उसके किए हुए गुनाहों के लिए माफ कर देंगे, क्योंकि माफ करने वाला सजा देने वाले से हमेशा हमेशा बड़ा होता है।
पार्थ की ऐसी बातें सुनकर उस चुड़ैल की आंखों में आंसू आ जाते हैं और वह अपनी पुरानी बातों को याद करने लगती है। साथ ही साथ उसे इस बात का एहसास हो जाता है कि वह कई सालों से बहुत बड़े बड़े गुनाह कर रही है। गांव वाले के दोषों की सजा वह बच्चों को देती आ रही थी, जो एक अन्याय था। लेकिन दूसरी ओर वह युवक पार्थ से लड़ने को तैयार हो जाता है, क्योंकि वह किसी भी सूरत में रूपसा को छोड़ने के लिए तैयार नहीं था। दोनों में बहुत देर तक हाथापाई होती है। लड़ाई के दौरान वो युवक थोड़ा चोटिल हो जाता है और बेहोश होकर जमीन पर गिर जाता है। अंत में पार्थ ही जीतता है, क्योंकि उसके साथ धनविजय भी था। वे लड़ाई में उसका साथ दे रहा था।
पार्थ, आप महान हैं। आपके जैसा महान युवक मैंने आज तक नहीं देखा। मैं आपसे वादा करती हूँ कि मैं यह गांव छोड़कर हमेशा के लिए चली जाऊंगी और किसी भी व्यक्ति को परेशान नहीं करूंगी। मेरी जान बचाने के लिए धन्यवाद। अब आप मेरे आका हो। आपको जब भी मेरी जरूरत पड़े बस मेरा नाम ले लेना, मैं आपके सामने हाजिर हो जाऊंगी।
उसके बाद पार्थ वहां से वापस लौट जाता है और राजा जम्बोरिन को सारी बात बताता है। राजा जब यह सारी बातें सुनकर बेहद खुश हो जाते हैं और पार्थ को उसकी किताब वापस लौटा देते हैं। राजा बहुत ज्यादा खुश हो गए थे, इसलिए उन्होंने तोहफे में पार्थ को तौरज, वह जादुई चील दे दिया।
अब हम चलते हैं महाराज, हमें आज्ञा दीजिए।
वे दोनों अपने रास्ते में चल दिए थे। तभी रास्ते में पीछे से कोई घुड़सवार व्यक्ति पार्थ के हाथ में तीर मार देता है। अगले एपिसोड में हम यह जानेंगे कि वह कौन व्यक्ति है जिसने पार्थ के हाथ में तीर मारा था और क्या पार्थ राजकुमारी चंद्रमुखी को बचाने में कामयाब हो पाएगा। पार्थ किस तरीके से रूपासा चुड़ैल से कृष्णा गांव के लोगों को बचाने में सफल हो जाता है, और उसी खुशी से राजा पार्थ को तोहफे में तूरज भी देते हैं और वह उन दोनों के साथ राजकुमारी को बचाने के सफर में चल पड़ता है। और जब वह राजा के महल से निकलकर अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़ने लगता है, तभी रास्ते में पार्थ के हाथ में किसी ने तीर चला दिया था। तो आइए आगे जानते हैं कि क्या होता है पार्थ और उसके दोस्त के साथ। अब कौन कौन सी नई मुसीबतें आने वाली थी पार्थ के रास्ते में, तो आइए जानते हैं कि आगे क्या हुआ।
अरे ये क्या हो गया पार्थ? हे भगवान, एक के बाद एक मुसीबत और पीड़ा आ रही है मेरे दोस्त पर। कुछ तो रहम बरसाए भगवान इस पर।
तभी पीछे से किसी की आवाज आती है और यह वही घुड़सवार था जिसने पार्थ पर तीर चलाया था। यह व्यक्ति कोई और नहीं बल्कि राजकुमार अमर्त्य सेन थे, जो कि चंद्रमुखी को बचाने के लिए पार्थ का पीछा करते करते यहाँ तक चले आए थे। धनविजय पीछे मुड़कर देखता है तो काफी हैरान हो जाता है और काफी आक्रोश में अमर्त्य सेन को भला बुरा कहने लगता है।
राजकुमार अमर्त्य सेन, आप बेशक राजकुमारी को बचाने के लिए अपने मार्ग पर आगे प्रस्थान करें, परंतु मेरे दोस्त के साथ ऐसा ना करें। मुझे आप जैसे महान राजकुमार से ऐसी उम्मीद ना थी। कि आपको खुद पर शक है कि आप अपने लक्ष्य में सफल नहीं होंगे, या पार्थ आपसे ज्यादा बुद्धिमान और ताकतवर है, इसीलिए आप पार्थ को रास्ते से हटा देना चाहते हैं।
चुप कर मूर्ख, लगता है तुझे अपनी जान प्यारी नहीं है, इसीलिए मेरे सामने इतनी बकवास कर रहा है।
उस समय केवल अमर्त्य सेन ही वहां पर थे, क्योंकि उनके द्वारपाल सैनिकों को भी उस लाल नकाब वाली जादूगरनी ने अपने जाल में फंसाकर मार दिया था। परंतु अमर्त्य सेन काफी बलवीर थे, इसलिए वह शायद अभी तक जिंदा थे। जब अमर्त्य सेन बातें कर रहे थे तो उनके शरीर से वैसे ही खुशबू आ रही थी जैसे कि उस लाल नकाब वाली जादूगरनी से आ रही थी। अमर्त्य सेन नहीं चाहते थे कि वे राजकुमारी को बचाएं, इसलिए वह उस पर हमला करने लगते हैं।
अरे तोरज, जल्दी से तो तलवार हमारे सामने प्रस्तुत करो। हम अभी निहत्थे हैं और पीठ पीछे निहत्थों पर वार करने वाले को क्या कहा जाता है ये तो सब जानते हैं।
तभी तौरज अपनी जादुई शक्ति से दो तलवारें प्रस्तुत करता है। तौरज के द्वारा प्रस्तुत की गई दो तलवारें कोई साधारण तलवार नहीं थी, वह भी कोई जादुई तलवार थी। इसके बाद धनविजय भी अपने दोस्त के लिए उनसे तलवारबाजी करना शुरू कर देता है। धनविजय को ज्यादा तलवारबाजी नहीं आती थी, इसलिए उसके शरीर में काफी चोट आ जाती है। धीरे धीरे वह घायल होने लगता है और उसे बेहोशी सी आने लगती है।
तभी चील तोरज, जो कि अभी इंसानी रूप में है, अमृतसेन से लड़ने लगता है, परंतु वह भी चोटिल हो जाता है। तभी पार्थ उन्हें हारता हुआ देखकर भगवान का नाम लेता है और जल्दी से उठकर राजकुमार से बड़ी वीरता से युद्ध करता है और लड़ते लड़ते अमृतसेन का धड़ उनके सर से अलग कर देता है। उसे लगता है कि राजकुमार मर गए हैं, लेकिन थोड़ी ही देर बाद राजकुमार सिर कट जाने के बाद भी जोर जोर से हंसने लगता है। घायल धनविजय जमीन में चोटिल अवस्था में बैठा हुआ था, लेकिन यह दृश्य देखकर वह आश्चर्यचकित हो जाता है और पार्थ से कहता है,
अरे पार्थ, ये कैसे संभव है? ये राजकुमार के पास ये शक्ति असंभव है।
ये राजकुमार नहीं है, ये वही जादूगरनी है जो शुरुआत से ही हम दोनों के लक्ष्य में बार बार बाधा ला रही है। अब तो मुझे पक्का यकीन हो गया है ये वही है। मैंने उस खुशबू से पहले ही जान गया था इसे।
तू कौन है? जल्दी बता, तू कौन है और तूने राजकुमार के साथ क्या किया?
उसकी यह बात सुनकर वह नकाब वाली जादूगरनी क्रोधित हो जाती है और बोलती है,
जैसे मैंने तुम दोनों को कृष्णा गांव में भेजकर उस चुड़ैल के चंगुल में फंसाया था, वैसे ही राजकुमार अमृतसेन को भी मैंने वहां भेजा। <laughs> चला था राजकुमारी को बचाने के लिए, और देखो बेचारा अपनी जान गंवा बैठा। वह तुम्हारी तरह शातिर नहीं था पार्थ, रूपसा चुड़ैल उसे एक ही बार में खा गई। वैसे तुम जैसे वीर लोगों के सामना करने में काफी मजा आएगा, तुम्हारा इंतजार रहेगा।
अरे तू क्या चाहती है? तुझे क्या चाहिए बता। जो तू चाहती है महाराज तुझे तेरे कदमों में लाकर रख देंगे। तू चिरंजीवी महल की शान को अपने उस मनहूस महल में अपहरण करके ले आई है। तेरी ये गुस्ताखी तुझे भारी पड़ सकती है। छोड़ दे राजकुमारी चंद्रमुखी को, वरना तू जान से जाएगी। अभी भी वक्त है, सोच ले, संभल जा। जिंदा रहना चाहती है तो जाने दे राजकुमारी को।
कुछ दिनों बाद अमावस्या की रात आने वाली है, जो कि मेरी जिंदगी का सबसे महत्वपूर्ण दिन होने वाला है, क्योंकि मैं उस दिन राज्य की सबसे खूबसूरत महिला यानी कि महाराज मगधीरा की सुपुत्री चंद्रमुखी की बलि देने वाली हूँ। मैंने कई गांव राज्यों की सुंदर कन्याओं का अपहरण करके उनकी जान ली है, क्योंकि जब मैं सुंदर कन्याओं की जान लेती हूँ तो मेरे अंदर एक अलग तरीके की जादुई शक्ति उत्पन्न हो जाती है और मैं काफी ताकतवर महसूस करती हूँ और मेरी खूबसूरती बनी रहती है। और राजकुमारी चंद्रमुखी आखिरी औरत है जिसकी मैं जान लूंगी, क्योंकि इसके बाद मैं महाशक्तिशाली बन जाऊंगी और दुनिया की कोई भी ताकत मुझे नहीं हरा सकती है, ना मुझे कभी बुढ़ापा आ सकता है।
पार्थ जादूगरनी की यह सब बातें सुनकर एकदम पागल सा हो जाता है और उस पर अपनी धारदार तलवार से जोरदार वार करता है, लेकिन उस पर उस तलवार के वार का कुछ भी असर नहीं हो रहा था। जब तलवार से बात नहीं बनती तो पार्थ उन्हें अपनी बातों में उलझाने का प्रयास करने लगता है। वह उससे बार बार नकाब उतारने के लिए बोलता है, लेकिन वह अपना नकाब उतारने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं थी। वह उसे अपनी बातों में भी उलझाने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन वह जादूगरनी उसकी बातों में बिल्कुल भी नहीं आती।
देखो, मैं तुम्हें जानता तो नहीं, लेकिन अगर तुम्हें मेरी मदद की जरूरत है तो मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। मुझे पता है कि तुम्हारे साथ जरूर कुछ गलत हुआ है। क्या तुम मुझे बता सकती हो? शायद मैं तुम्हारे कुछ काम आ सकूं। बोलो।
उससे बात करने के दौरान पार्थ जादूगरनी के नकाब को बहुत देर तक एकटक घूरे जा रहा था। पता नहीं क्यों उसे बार बार ऐसा लग रहा था कि उसके चेहरे का आकार किसी औरत से मिलता है जिसे उसने पहले कहीं तो देखा है। वह अपने दिमाग में बहुत जोर डालता है, लेकिन उसे बिल्कुल भी याद नहीं आ रहा था कि उसने ऐसी औरत कहाँ पर देखी है। अचानक से वह लाल नकाब पहने जादूगरनी तेजी से आगे बढ़ने लगती है। पार्थ और धनविजय उसका पीछा करने लगते हैं, लेकिन तौरज उन दोनों को उस दिशा की ओर जाने से मना करता है, लेकिन वे दोनों उसकी नहीं सुनते हैं और उसका पीछा करते जाते हैं। वह जादूगरनी धनविजय और पार्थ को गुमराह करने के लिए उन्हें एक माया नगरी तक ले जाती है और यह माया नगरी थी शेर किला। वह ऐसा जानबूझकर करती है और अचानक से हवा में कहीं गायब सी हो जाती है।
अरे, ये जादूगरनी तो बिल्कुल गायब हो गई और हम ये कहाँ आ गए हैं?
मालिक, मैंने आप दोनों को बहुत रोकने की कोशिश करी, लेकिन आप दोनों ने मेरी बिल्कुल भी ना सुनी। ये माया नगरी है। ये जगह शेर किला के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर एक बेहद ही खतरनाक शेरनी रहती है और वो कोई शेरनी नहीं है, बल्कि बद्री राज्य के राजा आलोक राज हैं। ये बहुत समय पहले की बात है। बद्री राज्य के राजा आलोक राज को सभी जानवरों का मांस खाना बहुत पसंद था और उन्होंने लगभग सभी जानवरों का मांस खा भी लिया था। वो मांस खाना काफी पसंद करते थे। एक दिन न जाने कहाँ से उनके मन में किसी शेरनी के मांस खाने का ख्याल आया। शायद उन्होंने कहीं से सुना था कि शेरनी का मांस बहुत स्वादिष्ट होता है। उन्होंने अपने द्वारपाल सैनिकों को किसी शेरनी का मांस लाने के लिए कहा। उनके आदेश पर द्वारपाल सैनिक जंगल गए और वहां पर एक शेरनी को ढूंढा, लेकिन वो शेरनी कोई साधारण शेरनी नहीं थी, वो शेरों की महारानी थी। परंतु ये बात द्वारपाल सैनिकों को बिल्कुल भी ना पता थी। वे जबरदस्ती उसको पिंजरे में कैद करके बद्री राज्य में ले गए। वहां पर महाराजा ने स्वयं ही उसे पिंजरे से खोलकर उसका वध किया। मरने से पहले उस शेरनी ने राजा और उसके राज्य को शाप दिया। उसने राजा को ये शाप दिया कि वो भी एक शेरनी बन जाएगा।
और लोगों का न चाहते हुए भी जान लेता रहेगा और वो केवल किसी इंसान का ही मांस खाएगा। यानी कि महाराजा आलोकराज एक शेरनी के रूप में कई सालों से लोगों का वध करते आ रही हैं, क्योंकि किसी ने भी उसका शाप तोड़ने की कोशिश नहीं की। अगर ऐसी बात है तो श्राप का जरूर कुछ तोड़ भी होगा। जी मालिक, है एक तोड़। माना जाता है कि अगर उस शेरनी का दूध निकालकर कोई युवक पी ले तो उसे शाप से मुक्ति मिल जाएगी और आसपास के गांव के लोगों की जान भी बच जाएगी। लेकिन मालिक, यहाँ पर बहुत बड़ी समस्या है। पहली तो ये कि उस शेरनी को पकड़कर उसका दूध निकालना कोई आसान काम नहीं है और दूसरा ये है कि उसका दूध काफी जहरीला भी है, संभव है कि पीने वाले की जान भी चली जाए। देखो, अगर कोई भी काम थोड़ा सा भी अपने मन से किया जाए तो वो काम कभी भी बेकार नहीं जाता है। मुझे भरोसा है अपने ईश्वर पर।
तभी पीछे से वह शेरनी आती है और तोरज को झपट कर उठा ले जाती है। किस तरह से लाल नकाब वाली जादूगरनी ने पार्थ, तोरज और उसके दोस्त को अपने जाल में फंसाया था और जानबूझकर उन सभी को शेरों की किला शेर किला तक पहुंचा दिया था। यह भी देखा कि वह जादूगर अमृत सेन का भेष बदल कर आई थी। शेर किला कोई मामूली जगह नहीं थी, बल्कि वह एक माया नगरी थी जहां पर बद्री राज्य के राजा आलोक राज निवास करते थे और ऐसा माना जाता था कि जो व्यक्ति वहां जाता है वह वापस नहीं लौटता है। और आपने यह भी देखा कि इसी बीच वह शेरनी, जो कि स्वयं राजा आलोक राज था, वह तोरज को कस के जकड़ कर उठा ले गई थी।
अरे देखो, वो शेरनी तोरज को उठा कर ले गई। हमें उसे बचाना होगा, कहीं उसकी जान न चली जाए। हे प्रभु, हमारी मदद करिए, हमारी रक्षा करिए।
वह शेरनी तोरज को उठाकर ना जाने कहाँ ले गई, किसी को भी कोई अंदाजा नहीं लग रहा था। आगे का रास्ता काफी खतरनाक और रहस्य से भरा हुआ था। चारों तरफ केवल काला अंधेरा दिखाई दे रहा था। उन्हें कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि अब क्या किया जाए। वहीं दूसरी ओर तोरज की जान बचाना भी बहुत जरूरी था। वे घबराते हुए
अरे पार्थ, अब हम आगे कैसे जाएं? हमें ना तो रास्ता पता है और ना ही हमें कुछ दिखाई दे रहा है। और देखो, आगे तो कितना काला अंधेरा दिखाई दे रहा है। मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा दोस्त, ये हम कहाँ फंस गए हैं।
अपने दोस्तों को हिम्मत देता है और दोनों हिम्मत जुटाकर उस अंधेरे भरे रास्ते में आगे की ओर बढ़ते जाते हैं। थोड़ी देर आगे बढ़ने पर उन्हें बहुत ज्यादा रोशनी दिखाई देती है। वो दोनों वहां का नजारा देखकर बिल्कुल आश्चर्यचकित हो जाते हैं। दरअसल शेर किला अंदर से काफी खूबसूरत था। चारों तरफ हरियाली ही हरियाली दिखाई दे रही थी। वहां अंधेरा नहीं था। उन्हें बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि उनके साथ आगे अब क्या होने वाला है और वह किस माया नगरी में पहुंच गए हैं।
शेर किला माया नगरी का एक नियम था। नियम यह है कि जो भी व्यक्ति इस माया नगरी में आए वह शेरनी से युद्ध करके उसका दूध पी जाए और उसका श्राप तोड़कर वहां से चला जाए। अगर वह जिंदा रहा तो आगे बढ़ सकता है, लेकिन शेरनी का दूध पीकर जिंदा रहना मुश्किल था और यदि वह असफल हुआ तो वह वहीं मर जाएगा, यानी कि उसे युद्ध करना अनिवार्य था। वैसे इस माया नगरी में जो भी आता था उसका बचना काफी मुश्किल था, क्योंकि आगे कुआं तो पीछे खाई थी। बहुत लोगों ने इसका श्राप तोड़ने का प्रयास किया, क्योंकि उस शेरनी ने गांव वालों का जीना मुश्किल कर दिया था, परंतु कोई भी सफल ना हो सका। आज तक उसके श्राप को कोई नहीं तोड़ सका। जिसने भी कोशिश की वो मौत के घाट उतार दिए गए।
अरे देखो शेर किला वासियों, कौन आया है? ये दो बालक अपने मित्र को बचाने आए हैं। <laughs>
वहां पर शेर किला के सारे शेर मौजूद थे और सभी लोग पार्थ और उसके दोस्त के ऊपर हंस रहे थे। तोरज को उन सभी शेरों ने उसे घेर रखा था और इसका सीधा मतलब यह था कि उसकी जान खतरे में थी। पता नहीं कब शेरनी को गुस्सा आ जाए और वह अपने शेर सैनिकों को तोरज को मारने का हुक्म दे दे। उस समय तोरज थोड़ा सा चोटिल हो गया था और बेहोशी की हालत में लग रहा था। अब उसकी जान सिर्फ पार्थ।
हमें माफ कर दीजिए, हम आपकी इस माया नगरी में बिना पूछे चले आए हैं, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है कि आप इस बेचारे चील की जान लेंगी। वो एक मायावी चील है, उसे मारना एक पाप का कार्य होगा महाराज। उसे बख्श दे महाराज, हमारी आपसे विनती है, हमें यहाँ से जाने दीजिए, हमें बहुत दूर तक जाना है।
तो तुझे मेरे बारे में सब कुछ पहले से ही पता है, लेकिन मुझे पता है कि तू भी कुछ नहीं कर पाएगा और बाकियों की तरह मारा जाएगा। चल अब लड़ने के लिए तैयार हो जा। मैं भी देखती हूँ कि इतनी वीरता से बात करने वाला बालक क्या कर पाता है।
महाराज, मैं पूरा प्रयास करूंगा कि आपके हाथों ना मारा जाऊं। आप चिंता मत करिए, मैं आपका श्राप भी तोड़ दूंगा, कोशिश करूंगा कि तोड़ पाऊं।
तभी शेरनी अपने शेर सैनिकों को धनविजय को घेरने का आदेश देती हैं और पार्थ को छोड़ देने को कहती हैं, क्योंकि वह पार्थ के साथ युद्ध करने वाली थी।
जब तक मैं आदेश ना दूं तब तक कोई भी इस मूर्ख व्यक्ति को हाथ नहीं लगाएगा। यह मुझे चुनौती दे रहा है और इसका अंजाम अब यह आगे भुगतेगा। ये मामूली सा व्यक्ति मेरे श्राप को तोड़ने की बात करता है। <laughs> बड़े से बड़े राजा महाराजा कुछ ना कर पाए और यह चला है बड़ा मेरे श्राप को तोड़ने। हाँ, आज इससे सबक मिलेगा, आज ये जिंदा नहीं जाएगा।
तभी अचानक से वह शेरनी पार्थ के ऊपर जोर से हमला कर देती है और अपने बड़े बड़े नाखूनों से उसके चेहरे पर वार कर देती है।
पार्थ थोड़ा सा चोटिल हो जाता है और उसके चेहरे पर उसके नाखूनों के निशान भी आ जाते हैं। उसके शरीर से थोड़ा खून बहने लगता है, लेकिन वह बिल्कुल भी हिम्मत नहीं हारता और बड़ी वीरता के साथ शेरनी से लड़ाई करता जाता है। उसके दिमाग में बस यही ख्याल आ रहा था कि वह जल्दी से शेरनी को किसी भी तरीके से पकड़े और उसके दूध को निकाल कर पी जाए। हालांकि उसको पता था कि उसके दूध को पीकर वह मर भी सकता है, लेकिन वह अपनी जान की बिल्कुल भी परवाह नहीं करता। शेरनी के खूंखार पंजे और लंबे लंबे दांत पार्थ को डरा रहे थे और कमजोर बना रहे थे और धीरे धीरे वह युद्ध हारने लगा था। तभी अचानक से लड़ाई के दौरान वह तोरज को जोर जोर से आवाज लगाने लगता है।
तोरज उठो, तोरज उठो, तुम्हें मेरी मदद करनी होगी, नहीं तो हम सभी इस माया नगरी में मारे जाएंगे। तुम जल्दी से अपनी मायावी शक्ति का इस्तेमाल करके इस शेरनी को जंजीरों से बांध दो। उठो तोरज, मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत है।
बेचारा तोरज चोटिल अवस्था में ही अपनी शक्ति का इस्तेमाल करके उस शेरनी के हाथों को जंजीरों से बांध देता है और तभी पार्थ मौका देखकर उस शेरनी के दूध निकालकर उसकी दो बूंद पी जाता है। उस समय शेरनी काफी छटपटा रही थी, लेकिन पार्थ बिल्कुल निडर रूप से यह कार्य कर रहा था और आखिरकार वह इस कार्य में सफल भी हो गया।
अरे नादान बालक, ऐसा मत कर, नहीं तो तू अपनी जान गंवाएगा।
अरे मित्र, ये तूने क्या किया? तुझे पता है ना इस शेरनी का दूध पीने के बाद क्या होता है इंसान का? हे भगवान, तूने ये क्या कर लिया?
जैसे ही पार्थ उस शेरनी का दूध अपने मुंह में डालता है, वैसे ही उस शेरनी का श्राप टूट जाता है और वह बद्री राज्य के राजा आलोक राज के रूप में आ जाता है। वहीं दूसरी ओर पार्थ को चक्कर आने लगते हैं और वह वहीं बेहोश होकर गिर जाता है। उसका शरीर बिल्कुल बेजान सा दिख रहा था और शरीर का रंग बिल्कुल नीला पड़ गया था।
<laughs> हे ईश्वर, ये क्या हो गया? मेरी वजह से एक और बेगुनाह बालक फिर से मारा जाने वाला है। हे भगवान, इतने सालों से मैं बेगुनाह लोगों को बेवजह मारता आ रहा था क्योंकि मुझे श्राप मिला हुआ था। मैं ये सब जानबूझकर नहीं कर रहा था। इसके लिए मुझे क्षमा करना मेरे प्रभु। मैंने इतने साल लोगों को मारा और उनका कच्चा मांस खाया, जो कि बहुत ही निंदनीय कार्य है। अब इस बालक की जान कैसे बचाई जाए? प्रभु मदद कीजिए, कृपया मदद कीजिए। हमारा पार्थ एक नेक व्यक्ति है, इसने कई लोगों की जान बचाई है और आप भी उनमें से एक हैं। लेकिन आप अपनी गलतियों को बार बार ना दोहराएं। गलती तो हम इंसानों से होती ही है ना। बस अभी हमें मिलकर पार्थ की जान बचानी होगी। देखिए उसका शरीर कितना नीला पड़ गया है, अब कैसे बचाया जाएगा उसे?
तभी धनविजय को याद आता है कि रूपसा नामक चुड़ैल को पार्थ ने किस तरीके से बचाया था।
और रूपसा ने यह भी कहा था कि जरूरत पड़ने पर वे लोग उसे याद भी कर सकते हैं, इसलिए वह रूपसा चुड़ैल का नाम बार बार लेने लगते हैं। उसे आस थी कि रूपसा उसको बचा लेगी।
हे रूपसा चुड़ैल, जल्दी से यहाँ पर प्रकट हो और पार्थ की जान बचाओ। मैं तुमसे विनती करता हूँ, जल्दी आ जाओ, वरना ये मर जाएगा।
तभी वहां पर जल्दी से रूपसा चुड़ैल प्रकट हो जाती है।
अरे पार्थ को ये क्या हो गया?
तुम जल्दी से कोई उपाय बताओ। तुम तो विभिन्न प्रकार की मायावी शक्तियों को जानती हो ना, और जल्दी से मुझे बताओ कि किस तरीके से पार्थ की जान बचाई जा सकती है। अब तुम ही हमारी मदद कर सकती हो रूपसा।
तुम फिक्र मत करो। जी मेरे आका, मुझे एक माया नगरी पता है जिसका नाम शाखा लोक है। हमें वहां से जरूर कोई जड़ी बूटी मिल जाएगी जो पार्थ की जान बचा लेगी।
उस शेरनी का श्राप तोड़ने में सफल हो जाता है और अपनी जान को भी गंवाने पर आ जाता है और इसी बीच वह बेहोश भी हो जाता है। वहीं दूसरी ओर उसका मित्र उसकी ऐसी हालत देखकर परेशान हो जाता है और रूपसा चुड़ैल को बुलाकर उससे मदद मांगता है। अब आगे देखते हैं कि क्या धन विजय अपने मित्र की जान बचाने में सफल हो पाता है और उसे ऐसा करने में किन किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है।
तो चलो जल्दी से हम लोग चलते हैं, हमें अब एक पल की भी देरी नहीं करनी चाहिए, कहीं ये पार्थ के लिए घातक ना हो जाए।
परंतु हमें पहले यह जानना होगा कि उस जड़ी बूटी का नाम क्या है। मैं नहीं जानती उसका नाम क्या है।
हाँ रूपसा, तुम बिल्कुल सही कहती हो, ये बहुत जरूरी है।
तभी धनविजय उसी मार्गदर्शक किताब को खोलता है और देखकर बोलता है,
हे मार्गदर्शक पुस्तक, हमें बताओ कि उस जड़ी बूटी का नाम क्या है जो पार्थ की जान को बचाएगा।
तभी किताब अपने एक पन्ने में उस जड़ी बूटी का नाम लिखता है, अमृतमुखी। यानी कि धनविजय और रूपसा को शाखा लोक माया नगरी में जाकर अमृतमुखी नामक जड़ी बूटी को लाना था और पार्थ के मुख में उसके रस की कुछ बूंदों को डालना था। लेकिन यह काम इतना आसान नहीं था जितना कि दिख रहा था।
चलो धनविजय, तुम मेरी पीठ पर सवार हो जाओ, मैं तुम्हें उड़ाकर वहां तक ले जाती हूँ। तुम चिंता मत करना, इस सफर में मैं तुम्हारे साथ हूँ।
तभी रूपसा अपने शरीर का आकार काफी बड़ा कर लेती है और एक कालीन के समान अपनी स्थिति बना लेती है और अपनी पीठ पर धनविजय को बड़े आराम से बिठा लेती है। बिना समय गवाए दोनों वहां से चले जाती हैं और उनका सफर शुरू हो जाता है। थोड़ी देर में वो दोनों शाखा लोक में पहुंच जाते हैं। वह देखते हैं कि चारों तरफ सिर्फ बड़े बड़े पेड़ और पौधे हैं और चारों तरफ बहुत हरियाली है। वहां पेड़ों पौधों के बीच में एक बेहद ही सुंदर नदी थी। उस नदी का पानी बिल्कुल अमृत की तरह साफ था और उस मायावी लोक के सभी वृक्ष और पेड़ पौधे उस नदी से अपना जीवन यापन करते थे।
वहां पर काफी बड़े बड़े वृक्ष थे और उन सभी वृक्षों की शाखाओं को देखकर ऐसा लग रहा था कि सभी शाखाएं अभी के अभी बोल उठेंगी। तभी उनकी नजर एक पौधे पर जाती है। रूपसा उस पौधे की तरफ इशारा करते हुए,
धनविजय, वो देखिए, मेरे विचार से यही वह अमृतमुखी जड़ी बूटी है। उसे सिर्फ आप ही तोड़ सकते हैं, क्योंकि आप एक मनुष्य हैं और मैं एक चुड़ैल हूँ, इसलिए मैं इसे हाथ नहीं लगाऊंगी, कहीं मेरे छूने से यह नष्ट न हो जाए।
तभी धनविजय उस पौधे की तरफ बढ़ता है और उसको तोड़ने के लिए अपने हाथ आगे बढ़ाता है और यह देखकर एक बड़ा सा वृक्ष बोल उठता है।
अरे ओ दुस्साहसी लड़के, तूने बिना पूछे उस पौधे को हाथ भी कैसे लगाया? तुझे पता है कि इसकी कितनी बड़ी सजा मिलेगी तुझे?
वह वृक्षों का राजा था जो कि उस लोक की रक्षा करता था और बाहर से आने वाले लोगों को अपनी मायावी शक्तियों द्वारा फंसाकर मार डालता था।
हमें माफ कर दीजिए, हमसे कोई गलती हुई क्या? हम तो एक नादान इंसान की जान बचाने के लिए इसे लेने आए हैं। तुम लोग यहाँ क्या करने आए हो? इतना बड़ा दुस्साहस करते हो और हमसे प्रश्न करते हो। माफ कीजिएगा वृक्षों के महाराज, हमें आपकी मदद की बहुत जरूरत है। मेरे दोस्त की तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो गई है क्योंकि उसने किसी जहर का सेवन कर लिया है और अब उसकी जान खतरे में है। इसीलिए हम दोनों यहाँ पर उसकी जान बचाने के लिए अमृतमुखी नामक जड़ी बूटी को लेने आए हैं। इस कार्य में क्या आप हमारी मदद कर सकते हैं? अगर ऐसा होगा तो उसकी जान बच जाएगी। हमारे पास बहुत कम समय है, कृपया करके हमारी मदद कीजिए महाराज। हा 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 हा। तुझे लगता है कि ये कार्य बहुत आसान है? तेरे जैसे यहाँ पर बहुत आए और गए, तू यहाँ किस मुंह से आया है?
धनविजय उस वृक्ष को समझाने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन वह उसकी बिल्कुल भी नहीं सुनता। उस वृक्ष को पार्थ की जान की बिल्कुल भी नहीं पड़ी थी। पार्थ तो क्या, कोई और भी होता तो वह उसको भी इस लोक की जड़ी बूटी को तोड़ने की अनुमति न देता। और थोड़ी देर बाद धनविजय को न चाहते हुए भी एक कदम उठाना पड़ता है।
वृक्षों के महाराज, मुझे क्षमा करें, लेकिन मुझे ऐसा करना ही होगा, नहीं तो मेरे दोस्त पार्थ की जान चली जाएगी।
धनविजय रूपसा चुड़ैल को एक आदेश देता है।
हे रूपसा चुड़ैल, तुम जल्दी से इस शाखा लोक के नदी का सारा पानी पी जाओ ताकि यहाँ के वृक्षों को पानी ना मिल पाए और ये मायावी लोग जल्दी से जल्दी नष्ट हो जाए।
जी मेरे मालिक, जैसा आपका हुक्म।
और वह शाखा लोक की एकमात्र महत्वपूर्ण नदी का सारा का सारा पानी पी जाती है। और यह दृश्य देखकर सभी पेड़ पौधे चिंतित हो जाते हैं और वृक्षों का राजा भी दुखी हो जाता है। तभी इसी बीच लाल नकाब वाली जादूगरनी अपनी जादुई कक्ष में बैठे हुए सारी बातों को देखती सुनती है और जल्दी से जल कुमार को शाखा लोक में भेज देती है ताकि वह धनविजय और रूपसा का खात्मा कर सके। और वहां पर जल कुमार प्रकट हो जाता है और जोर जोर से हंसने लगता है।
हा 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 हा। आप दोनों बिल्कुल भी चिंता ना करो, मैं अभी इन दोनों को सबक सिखाता हूँ।
और जलकुमार शाखा लोक में बहुत तेज वर्षा करने लगता है और वह नदी फिर से भर जाती है। एक तरफ जलकुमार नदी को भरता जाता है तो वहीं दूसरी तरफ रूपसा चुड़ैल उस नदी के पानी को पीती जाती है। दोनों में जंग छिड़ जाती है और यह क्रिया थोड़ी देर तक चलती रहती है। जब इससे कोई बात नहीं बनती तो दोनों एक दूसरे से तलवारों से लड़ते हैं। वहीं दूसरी ओर वृक्षों का महाराज हंसता हुआ धनविजय को कहता है।
अरे तुझे क्या लगा कि तू बड़ी आसानी से यहाँ से जड़ी बूटी ले जाएगा? इस लोक से तू निकल कर तो दिखा। आ, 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 अब तो फंस गया तू यहाँ, बचाने आया था और अब खुद ही नहीं बचेगा। आ, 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 आ।
इतना कहते ही वृक्षों का महाराज भी अपनी बड़ी बड़ी तनों और शाखाओं को धनविजय की तरफ करता है और उसे चोट पहुंचाने की कोशिश करता है, लेकिन धनविजय भी बड़ी बहादुरी से उसका सामना करता जाता है। उसके पास एक तलवार थी और वह उसी तलवार की मदद से उसकी शाखाओं को काटता जा रहा था, लेकिन उस वृक्ष को कुछ भी नहीं हो रहा था। तब थोड़ी देर बाद धनविजय उसकी जड़ों को काटने की सोचता है, क्योंकि उसे लगता है कि शायद उसकी जड़ों में ही उसकी जान बसी होगी। वह उस वृक्ष की जड़ों में बार बार वार करता है और वह वृक्ष घायल भी होने लगता है। और जबकि वह उसकी अंतिम जड़ों को काटने वाला होता ही है, वह वृक्ष रोने लगता है।
मुझे माफ कर दो, मुझे मत मारो, छोड़ दो मुझे। तो जल्दी से बताओ, मुझे वो जड़ी बूटी ले जाने दोगे या नहीं? बताओ मुझे। हाँ, तुम उस जड़ी बूटी को ले जा सकते हो, लेकिन इसकी एक शर्त है। तो जल्दी से बताओ, वो शर्त कौन सी है? इस मायालोक का नियम है ये कि अगर कोई भी व्यक्ति यहाँ से कोई भी जड़ी बूटी ले जाता है तो उसे अपने शरीर का एक हिस्सा काट कर देना होगा। तो बताओ, तुम कर सकते हो ऐसा? अगर ऐसा करोगे तभी जड़ी बूटी लेकर जा पाओगे।
धनविजय कुछ भी नहीं सोचता है और जल्दी से अपने हाथ को काटकर उस वृक्ष को सौंप देता है। उसे अपने दोस्त के लिए इतनी बड़ी कुर्बानी दे दी थी, जो कि एक महान बात थी। तभी दूसरी तरफ रूपसा चुड़ैल जल कुमार को मारकर खा जाती है। नकाब वाली जादूगरनी यह सब देख अपने किले में बैठकर जादुई घड़े से सब कुछ देख रही थी। उसे जल कुमार की मौत का बहुत अफसोस होता है और वह निर्णय लेती है कि जल्द ही मौका मिलने पर इन तीनों को मार देगी। तो क्योंकि धनविजय ने अपना हाथ काटकर उस वृक्ष को सौंप दिया था, इसलिए वह वृक्ष उसकी इतनी सच्ची मित्रता को देखकर काफी भावुक हो जाता है और उसे वह जड़ी बूटी दे देता है।
आप महान हो धनविजय, मैं आप दोनों की मित्रता को मान गया। मैं आज तक इतनी सच्ची मित्रता अपने संपूर्ण जीवन में नहीं देखा हूँ। मैं आशा करता हूँ कि पार्थ जल्दी ही ठीक हो जाएंगे। अब आप यहाँ से प्रस्थान कीजिए, अभी काफी देरी हो चुकी है।
वह वृक्ष अपनी गलती के लिए धनविजय से माफी मांगता है और साथ ही साथ उसको ना मारने के लिए भी धन्यवाद करता है। धनविजय रूपसा से उस नदी के पानी को वापस लाने के लिए कहता है और रूपसा तुरंत उस नदी को फिर से भर देती है। इसके थोड़ी देर बाद वे दोनों जड़ी बूटी लेकर वहां से चले जाते हैं।
जब वह शेर किला में वापस आते हैं तो देखते हैं कि पार्थ और भी ज्यादा कमजोर हो गया है। धनविजय जल्दी से उस जड़ी बूटी को निचोड़कर पार्थ के मुंह में उसकी कुछ बूंदें डाल देता है, लेकिन पार्थ को तो कोई भी प्रक्रिया नहीं दे रहा था और ऐसे ही कुछ समय बीत गया था। धनविजय की रो रो कर हालत खराब हो गई थी। धनविजय रोने लगता है और ईश्वर से प्रार्थना करने लगता है। तरीके से धनविजय अपने हाथ का बलिदान करके अमृतमुखी जड़ी बूटी लेकर शेरलोक वापस लौटता है। वह जड़ी बूटी को लेकर जल्दी से पार्थ के मुंह में डाल देता है, लेकिन वह कोई प्रतिक्रिया नहीं दे रहा था। इस एपिसोड में हम जानेंगे कि क्या पार्थ की जान बच पाएगी। धनविजय ने अपने हाथ का बलिदान कर दिया था और उसके हाथ से काफी खून भी बह रहा था, लेकिन उसको अपनी जान की बिल्कुल भी नहीं पड़ी थी। वह सिर्फ पार्थ की जान बचाना चाहता था। आलोक राज भी यह दृश्य देखकर धनविजय के लिए काफी चिंतित हो जाते हैं और जल्द से अपने पहने हुए कपड़े का थोड़ा सा हिस्सा काटकर उसके हाथ में बांध देता है ताकि उसके खून का रिसाव थोड़ा कम हो जाए।
हे माँ, माता रानी, मेरे मित्र की रक्षा करो। इसने तो हमेशा दूसरों का भला ही किया है, लेकिन इसके हिस्से में इतनी बदकिस्मती क्यों है माता? हे माँ, रक्षा करो, इसकी जान बचा लो। <laughs> हे प्रभु, इस बालक ने मेरी जिंदगी बचाई है, मुझे श्राप से मुक्त किया है, इसकी रक्षा करिए, इसे मरना नहीं चाहिए। कृपा कीजिए इस नेक बालक पर।
तभी देखते ही देखते पार्थ को होश आ जाता है और वह अपनी आंखें खोलता है। जब वह अपनी आंखें खोलता है तो देखता है कि उसके दोस्त की हालत बिल्कुल बिगड़ चुकी है।
<laughs> अरे धनविजय, ये सब कैसे हुआ? ये तुम्हारे साथ इतना बुरा किसने किया मेरे दोस्त? मुझे बताओ, मैं उसे छोड़ूंगा नहीं।
तभी वहीं पर खड़े खड़े आलोकराज सारी बातें पार्थ को बता देते हैं और पार्थ बहुत रोने लगता है। धनविजय उसे बहुत समझाता है और उसे अपने लक्ष्य के प्रति अग्रसर होने के लिए बोलता है। तो वहीं दूसरी ओर रूपसा चुड़ैल भी उनकी अनुमति लेकर अपने लोक में वापस चली जाती है। तभी धनविजय उसे बुलाता है
रूपसा, धन्यवाद, हमारी मदद करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तुम ना होती तो पार्थ की जान नहीं बच पाती। तुम्हारा एहसान रहेगा हम पर।
और रूपसा चली जाती है। थोड़ी देर बाद पार्थ, धनविजय और तोरज तीनों आलोकराज से विदा लेकर शेरलोक चले जाते हैं। वे तीनों उस मार्गदर्शन पुस्तक का इस्तेमाल करते हुए लाल नकाब वाली जादूगरनी की काली माया जगह की ओर आगे बढ़ने लगते हैं। क्योंकि धनविजय की तबीयत की बहुत ज्यादा खराब हो गई थी, इसलिए पार्थ को जंगल में एक रात गुजारनी पड़ती है।
धनविजय दोस्त, तुम आराम करो, नहीं तो तुम और भी ज्यादा कमजोर हो जाओगे। हम थोड़ा रुक कर चलेंगे।
ये तीनों लोग आराम करने के लिए वहीं पर ठहर जाते हैं। रात काफी हो जाती है और तीनों लोग गहरी नींद में सो जाते हैं। अचानक से पार्थ की नींद खुलती है और उसे झाड़ियों से पायल बजने की बदले की आवाज आती है। तभी पार्थ अपना चाकू निकालता है और उस आवाज का पीछा करने लगता है
कौन है वहां? बोलो, कौन है वहां? सामने आओ।
और वहां उस औरत के पायल की आवाज का पीछा करने लगता है। वह कोई स्त्री होती है जिसने काले रंग का कपड़ा पहन रखा है।
और उसे अपना चेहरा भी उसी काले रंग से ढक रखा है। वह आगे की ओर बढ़ती जाती है और पार्थ की बिल्कुल भी नहीं सुनती। पार्थ उसे पुकारता है।
तुम कौन हो? जल्दी बताओ, नहीं तो मैं तुम्हारी जान ले लूंगा। बता रही हो या नहीं? क्यों आई हो यहाँ?
पार्थ उसका पीछा करते करते जंगल के दूसरे रास्ते की ओर काफी आगे बढ़ चुका था और तभी वहां पर एक और स्त्री आ जाती है। उसने भी काले रंग का कपड़ा पहना हुआ है और उसने भी अपना चेहरा उसी काले रंग के कपड़े से ढक रखा है। वे दोनों जोर जोर से हंसने लगती हैं। ये चला चंद्रमुखी को बचाने, अब तो तुम मरेगा, <laughs> बच नहीं सकेगा। वे दोनों औरतें जोर से पार्थ के ऊपर अपनी तलवार से हमला करती हैं, लेकिन पार्थ ने भी कलाबाजी सीख रखी थी। वे दोनों से बड़ी हिम्मत से लड़ता है। उसकी बहादुरी के सामने दोनों स्त्रियां कमजोर पड़ने लगती हैं। पार्थ बहादुरी से उन दोनों से लड़ाई करता है और लड़ते लड़ते उसमें से एक स्त्री घायल हो जाती है और जमीन पर गिर जाती है। तभी इसी बीच वह दूसरी स्त्री जो कि अभी पार्थ से लड़ रही थी का नकाब खोल देता है और वह देखता है कि यह स्त्री तो कोई और नहीं बल्कि चंद्रमुखी की बड़ी बहन चंद्रकला होती है।
बड़ी राजकुमारी, आप आप यहाँ पर क्या कर रही हैं और आप क्यों हमें रोक रही हैं राजकुमारी को बचाने से? क्या आपको अपनी छोटी बहन से प्रेम नहीं है?
राजकुमारी चंद्रकला गुस्से से उस पर तलवार से हमला करती है, लेकिन पार्थ बच जाता है। मुझे उससे कोई भी प्रेम नहीं है। वह मेरी सगी बहन नहीं है, वह मेरी सौतेली बहन है। पिताजी हमेशा से ही उसे बहुत ज्यादा अपना मानते थे, उसी से प्यार करते थे, क्योंकि चंद्रमुखी उनकी तीसरी पत्नी की पुत्री है जो कि उनके दिल के बहुत करीब थी। बचपन से ही उसे हमेशा ज्यादा प्यार और सम्मान मिलता रहा है और मुझे कुछ नहीं मिला। उसे अपनी खूबसूरती का बहुत ही ज्यादा घमंड था और देखो आज उसकी खूबसूरती ही उसकी दुश्मन बन गई है। देखो, ले गई ना लाल नकाब वाली जादूगरनी उसे उठाकर। <laughs> वह मेरे रास्ते से हटने ही वाली है। जब सब सही होने वाला है तो तू जाकर उसे बचाने वाला है क्यों? मैं तुझे ऐसा बिल्कुल नहीं करने दूंगी, समझा? और तुमने मेरी माँ को चोट पहुंचाकर अच्छा नहीं किया। माँ उठो, माँ। दरअसल चंद्रकला बचपन से ही चंद्रमुखी से नफरत करती थी और उसे अपने रास्ते का कांटा समझती थी। चंद्रकला की सगी माँ बागेश्वरी थी, यानी कि जो स्त्री बेहोश होकर जमीन पर गिर गई है वह महारानी बागेश्वरी है। बागेश्वरी काफी चालाक औरत थी। वह हमेशा राजा मगधीरा को अपनी तरफ ही कर लिया करती थी। वह राजा मगधीरा को किसी और के साथ बिल्कुल भी सहन नहीं कर सकती थी, क्योंकि राजा मगधीरा अपनी पुत्री चंद्रमुखी से बहुत ही ज्यादा प्यार करते थे। इसलिए वह अपनी पुत्री की जान बचाने के लिए कुछ भी करने को तैयार थे। राजा मगधीरा का अपनी पुत्री चंद्रमुखी को प्यार करने का सबसे बड़ा कारण यह भी था कि वह अपनी तीसरी पत्नी को बहुत ही ज्यादा प्यार करते थे, परंतु उनकी एक दुर्घटना में मृत्यु हो गई थी जब वह केवल तेईस वर्ष की थी।
राजकुमारी चंद्रकला, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपकी बहन एक बेहद कठिन समस्या में है और उनकी जान भी दांव पर लगी हुई है। आपको उनकी मदद करनी चाहिए, ना कि अपना पुराना गुस्सा उन पर निकालना चाहिए।
दोनों एक दूसरे से बहस कर ही रहे थे कि अचानक से वहां पर एक हाथी आ जाता है।
वह हाथी बेकाबू सा हो गया था और वह उन दोनों की तरफ ही बढ़ रहा था। तभी जल्दी से चंद्रकला अपनी माँ को उठाने की कोशिश करती है, लेकिन उनका वजन थोड़ा ज्यादा था, इसलिए वह अकेले यह काम नहीं कर पा रही थी। तभी पार्थ भी उसकी मदद करने लगता है।
राजकुमारी, आप बिल्कुल भी फिक्र ना करिए, मैं आपकी माता को कुछ भी नहीं होने दूंगा, मुझ पर भरोसा कीजिए।
तभी जल्दी से दोनों महारानी बागेश्वरी को उठाते हैं और उठाकर उनको लेकर दोनों किसी पेड़ पर चढ़ जाते हैं और नीचे हाथी वहां उन तीनों को ढूंढता है। देखते ही देखते वह हाथी लाल नकाब वाली जादूगरनी के रूप में बदल जाता है। वे दोनों यह दृश्य पेड़ पर बैठे हुए देख रहे थे।
मैं तुझे देख ही लूंगी, कब तक बचता रहेगा तू। <laughs> आजा आजा, जल्दी से मेरी माया नगरी में आजा। <laughs> मार डालूंगी, सबको मार डालूंगी, कोई बचकर नहीं जा पाएगा। मुझे इंतजार रहेगा।
इस समय लाल नकाब वाली जादूगरनी ने अपना नकाब नहीं पहन रखा था। उसका सिर्फ भूतिया चेहरा ही दिख रहा था। उसके चेहरे में झुर्रियां पड़ी हुई थी और शरीर का रंग बिल्कुल काला दिख रहा था। पार्थ भी उसकी ऐसी दशा को देखकर बिल्कुल अचंभे में पड़ जाता है, क्योंकि उसने तो पूरे गांव में यह सुना था कि वह जादूगरनी बेहद ही खूबसूरत है, और अगर वह बेहद खूबसूरत थी तो उसकी ऐसी दशा क्यों थी, आखिरकार कैसे? और थोड़ी देर बाद वह जादूगरनी वहां से छूमंतर हो जाती है। और फिर मौका देखकर पार्थ और राजकुमारी चंद्रकला राजकुमारी बागेश्वरी को लेकर पेड़ से नीचे उतर आते हैं। चंद्रकला काफी भावुक हो जाती है क्योंकि पार्थ ने उसकी माँ की जान बचाई थी और उसके दिल के करीब केवल उसकी माता ही तो थी। और चंद्रकला पार्थ को शुक्रिया अदा कहती है।
ऐसा करके तो आप मुझे शर्मिंदा कर रही हैं, आपका औहदा तो मेरे से काफी ज्यादा है, इसीलिए ऐसा मत करिए।
अरे पार्थ, ऐसे मत कहो, मनुष्यता में कोई छोटा बड़ा नहीं होता, यह तो मन की बात होती है। अगर तुम चाहते तो मुझे उस बुरे हालात में छोड़ सकते थे, क्योंकि मैंने तुम पर काफी हमले भी करे थे, उसके लिए मुझे माफ करना। लेकिन देखो, तुमने सारी बातों को भुलाकर मेरी मदद करी। अब तुम ही बताओ, क्या ये कोई छोटी बात है? नहीं ना, इसलिए मैं तुम्हारा शुक्रिया अदा कर रही हूँ।
ठीक है राजकुमारी, माफ कीजिएगा, आप अपनी माता का ध्यान रखिए। अब मुझे चलना होगा क्योंकि मेरे मित्र मेरा इंतजार कर रहे होंगे।
और पार्थ वहां से जाने लगता है। तभी चंद्रकला उसे पीछे से आवाज देती है, रुको पार्थ, मैंने यह निर्णय लिया है कि मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगी। थोड़ी देर बाद मेरी माँ को भी होश आ जाएगा, मैं उन्हें महल भेज दूंगी और मैं तुम्हारे साथ चलूंगी। यह बात सुनकर पार्थ काफी खुश हो जाता है और इसी बीच वहां पर तोरज आता है और एक बुरी खबर पार्थ को सुनाता है, जिसे सुनकर सब परेशान हो जाते हैं कि राजकुमारी चंद्रकला अपनी छोटी बहन राजकुमारी चंद्रमुखी को बचाने के लिए पार्थ के साथ जाने के लिए कहती है। पार्थ ने चंद्रकला की मां की जान बचाई थी, इसलिए उसका हृदय परिवर्तन हो गया था। लेकिन इसी बीच तोरज अचानक से वहां पर आ गया था और पार्थ को एक बुरी खबर देता है। इस एपिसोड में हम जानेंगे कि क्या पार्थ अपनी मंजिल तक पहुंच पाएगा और क्या थी वह बुरी खबर।
<laughs>
<laughs> वो वो धनविजय। अरे क्या हुआ, जल्दी बोलो, क्या हुआ धनविजय को? वो ठीक तो है ना? रो क्यों रहे हो, बताओ क्या हुआ है? कुछ भी ठीक नहीं है मेरे मालिक। मैं जब उठा तो मैंने देखा कि उनका शरीर बहुत ज्यादा नीला पड़ गया है। ये देखकर मैं काफी घबरा गया। मैं उन्हें जगाने लगा लेकिन वो नहीं उठे। उनकी सांसें भी रुक गई हैं। मैंने बहुत कोशिश की लेकिन वो हिले तक नहीं। मुझे कुछ समझ में नहीं आया तो मैं आपको ढूंढते हुए यहाँ चला आया आपको बताने। अनहोनी हो गई है मालिक, अनहोनी। ये तुम क्या कह रहे हो? तुम्हें होश भी है कि तुम क्या कह रहे हो? ऐसा कैसे संभव है? उसे आखिर क्या हुआ है?
यह सुनकर तो पार्थ जैसे मूर्ति बन जाता है। उसे यकीन ही नहीं हो रहा था कि उसका मित्र अब इस दुनिया में नहीं रहा। वह चंद्रकला से जाने की अनुमति लेता है और तुरंत तोरज के साथ चला जाता है। जब पार्थ धनविजय के पास जाता है तो देखता है कि वाकई में उसका मित्र अब इस दुनिया में नहीं रहा। उसकी सांसें थम चुकी थी। उसको अपने मित्र को खोने का काफी गम होता है और वह बहुत रोने लगता है।
मालिक मत रोइए, मुझे पता है कि आपने अपने दोस्त को खोया है, इसलिए गम तो होगा ही, लेकिन ये मत भूलिए कि आपके दोस्त ने किस कारण से अपनी जान गंवाई है। वो आपको सफल देखना चाहते थे, इसीलिए आप अपने लक्ष्य के प्रति अग्रसर रहिए। आप अपने दोस्त के बलिदान को व्यर्थ जाने ना दीजिए। मेरे मालिक, अपने आंसू पोंछ लीजिए। <laughs> तुम सही कहते हो तोरज, लेकिन मैं अपने दोस्त की मृत्यु का बदला उस जादूगरनी से जरूर लूंगा। हम सुबह होते ही यहाँ से चले जाएंगे और मैं धनविजय का बलिदान व्यर्थ नहीं जाने दूंगा।
तो अगला दिन आता है और वे दोनों जादूगरनी की नगरी की ओर जाने लगते हैं। तभी वहां पर राजकुमारी चंद्रकला आ जाती है। मैं भी आ गई हूँ पार्थ, मैं भी अपनी छोटी बहन को बचाऊंगी। मुझे तुम्हारे मित्र के लिए बहुत बुरा लग रहा है। अब तो और भी जरूरी हो गया है कि उस नकाब वाली जादूगरनी से बदला लेना होगा। मैंने अपनी माता को महल भेज दिया है और अब मुझे कोई चिंता नहीं। आज तक मैंने बहुत बुरे काम किए हैं, पर अब मुझे कुछ अच्छा करने का मौका मिला है तो मैं इसे नहीं जाने दे सकती। चलो अब।
ठीक है राजकुमारी, आप जैसा चाहें चलिए, और हर कदम पर सावधान रहिएगा। यहाँ कब क्या हो जाए पता नहीं लगता।
इसके बाद सभी लोग अपने सफर में आगे बढ़ने लगे। अब वह समय आ चुका था जब उस नकाब वाली जादूगरनी के बारे में कुछ सच्चाई पता चलने वाली थी। आगे अलग अलग छह रास्ते दिखाई पड़ रहे थे।
अरे इतने सारे रास्ते, मुझे मार्गदर्शक पुस्तक को खोलना होगा और फिर से काली माया जगह के बारे में पूछना होगा। हाँ मालिक, आप सही कहते हैं, यहाँ तो विभिन्न प्रकार के रास्ते हैं, किस रास्ते में जाएं हमें तो कुछ भी पता ही नहीं चल रहा।
तभी पार्थ उस काली माया जगह का रास्ता उस पुस्तक से पूछता है। उसके पूछने पर पुस्तक अपने पत्रों में अंकित करता है बाईं ओर। सभी बाईं ओर मुड़कर आगे की ओर बढ़ने लगते हैं और थोड़ी ही समय में वे काली माया जगह पर पहुंच जाते हैं।
मालिक, मुझे लगता है कि यही है वो जगह। ऐसा आभास हो रहा है कि वही जगह है।
और थोड़ा आगे बढ़ने पर उन्हें एक महल दिखाई देता है जो उस नकाब वाली जादूगरनी का महल होता है। वह तीनों उस महल की तरफ आगे बढ़ने लगते हैं। जैसे ही वे आगे बढ़ते हैं उनके चारों ओर एक जादुई घेरा बन जाता है और तभी वहां पर अग्नि वर्षा आ जाती है। हाँ, तो तुम यहाँ पर आ ही गए पार्थ। वैसे तो तुम यहाँ तक आ तो गए हो, लेकिन यहाँ से बचकर वापस नहीं जाओगे, क्योंकि यहाँ पर हर कोई अपने मन से आता तो है, लेकिन बिना हमारी रानी की मर्जी से वापस नहीं जा सकता। ऊपर से अपने साथियों को भी मरने के लिए अपने साथ लाया है। <laughs> आज अमावस्या की रात है और हमारी रानी गौतमी को तू नहीं रोक सकता। <laughs> अग्निवर्षा इसके तुरंत बाद उन तीनों के ऊपर अपने मुंह से आग के गोले छोड़ने लगती है। काली माया नगरी में चारों तरफ आग ही आग दिखाई दे रही थी। तीनों लोग भयभीत हो जाते हैं और बचाव करने के लिए पेड़ के पीछे छिप जाते हैं। पार्थ को राजकुमारी की चिंता होती है और वह उसे उसी पेड़ के पीछे छिपने के लिए कहता है।
तोरज, हमें राजकुमारी चंद्रमुखी को बचाना ही होगा। इसके लिए हमें इससे लड़ना होगा। तुम जल्दी से कुछ करो।
तभी तोरज जादू से एक लोहे का बना कवच पैदा करता है और उसे वहां रख देता है। फिर तोरज चील में बदल जाता है और उड़कर अग्निवर्षा के चेहरे को नोचने लगता है। हट जा, हट जा मेरे सामने से, तुझे इसकी महंगी कीमत चुकानी होगी, समझा? तुझे तो मैं छोड़ूंगी नहीं। अग्निवर्षा और तोरज में घमासान लड़ाई शुरू हो जाती है। दोनों एक दूसरे से बलपूर्वक लड़ाई कर रहे थे और इसी लड़ाई के बीच तोरज के दोनों पंख आग से जल जाते हैं। इसका मतलब था कि अब तोरज कभी भी चील जैसे आसमान में उड़ान नहीं भर सकता और यह देखकर पार्थ काफी घबरा जाता है। पार्थ भी तलवार लेकर अग्निवर्षा को मारने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन उनके द्वारा उत्पन्न की हुई आग उसे आगे बढ़ने नहीं दे रही थी। वह कुछ भी नहीं कर पा रहा था और इसी बीच अग्निवर्षा तोरज को जलाकर राख कर देती है। तोरज मरने से पहले पार्थ के लिए उस लोहे के कवच को छोड़ जाता है। पार्थ उसका इस्तेमाल करने की सोचता है। पार्थ उसको मरता हुआ देखकर बहुत दुखी होता है और आक्रोश में आ जाता है। वह तोरज द्वारा दिए गए उस कवच को उठाने जाता तो है, लेकिन अग्निवर्षा उसे अपनी शक्तियों का इस्तेमाल कर दूर फेंक देती है।
ये तूने अच्छा नहीं किया, अब मैं तेरी जान बिल्कुल भी नहीं बख्शूंगा।
और दोनों में लड़ाई शुरू हो जाती है। अग्निवर्षा अपनी शक्तियों का इस्तेमाल करके बार बार आग के गोले बनाकर पार्थ की तरफ फेंके जा रही थी और पार्थ बेचारा उस लोहे के कवच को उठाने के लिए जैसे तैसे उस तक पहुंचने की कोशिश कर रहा था।
दोनों में काफी देर तक लड़ाई होती रही और चंद्रकला पेड़ के पीछे छिपी हुई यह सब कुछ देख रही थी। वह उसकी जान बचाना चाहती थी, लेकिन वह भी मजबूर थी। वह मौके का इंतजार कर रही थी कि जल्दी से मौका मिले और वह अग्निवर्षा को मार दे। और देखते ही देखते पार्थ लड़ाई हारने लगता है, क्योंकि अग्निवर्षा काफी ताकतवर थी।
<laughs> अब अपनी जिंदगी के आखिरी पल गिन ले। तेरी मौत तो आज निश्चित है। तुझे तो महल के अंदर जाने का मौका भी नहीं मिलेगा। बेचारा पार्थ। <laughs>
पार्थ घायल हो जाता है और जमीन पर लेटा हुआ अग्निवर्षा की यह बात सुनता है, लेकिन तभी राजकुमारी चंद्रकला को मौका मिल जाता है और अग्निवर्षा को मारने लगती है। जैसे ही अग्निवर्षा आग के गोले को पार्थ की तरफ फेंकती है, वैसे ही उस कवच को उठाकर वह पार्थ के सामने आ जाती है और अग्निवर्षा का फेंका हुआ आग का गोला उसी के ऊपर वापस लौट जाता है, क्योंकि वह जादुई रक्षा कवच था। इससे वह जलकर स्वयं ही राख हो जाती है और उसका खात्मा वहीं हो जाता है। और इसके बाद राजकुमारी चंद्रकला और पार्थ चैन की सांस लेते हैं। उन्हें लग रहा था कि वे लोग बड़ी समस्या से बच गए हैं, लेकिन आगे आने वाली समस्या से वे दोनों अनजान थे। राजकुमारी चंद्रकला भगवान का शुक्रिया अदा करते हुए बोलती है, हे भगवान, बहुत बहुत शुक्रिया हम दोनों की जान बचाने के लिए। मुझे तो लग रहा था कि आज हम दोनों यहीं पर खत्म हो जाएंगे, क्योंकि वह काफी ताकतवर थी, लेकिन भगवान का शुक्र है हम बच गए। तभी वहां पर अचानक वह लाल नकाब वाली जादूगरनी प्रकट हो जाती है।
यह तुमने अच्छा नहीं किया। तुमने मेरे सबसे प्रिय साथी को मार दिया है।
तुम ये मत भूलो कि तुमने भी लोगों के साथ बहुत गलत किया है और बुरे कर्म का नतीजा हमेशा बुरा होता है। तुम अपना नकाब उतारो और हमें बताओ कि तुम कौन हो और आखिर क्यों कर रही हो ऐसा। तुम अपना असली चेहरा दिखाओ।
मैंने लोगों के साथ गलत किया क्योंकि मेरे साथ भी गलत हुआ था। लो देखो मेरा चेहरा। लेकिन इतना ध्यान रखना कि जो लोग मेरा असली चेहरा देख लेते हैं, मैं उनको किसी भी कीमत पर जिंदा नहीं छोड़ती।
और इतना कहने के बाद वह अपना नकाब खोल देती है। जैसे ही वह अपना नकाब खोलती है, राजकुमारी चंद्रकला बिल्कुल हैरान हो जाती है। आप? अरे इन्हें तो मैं जानती हूँ, ये तो। और लाल नकाब वाली जादूगरनी ने अपना नकाब हटाकर पार्थ और चंद्रमुखी को अपना चेहरा दिखा दिया है। उस नकाब वाली जादूगरनी का चेहरा देखकर चंद्रकला आश्चर्यचकित हो गई थी। और इस अंतिम एपिसोड में हम क्या जानेंगे कि क्या कारण था कि चंद्रकला आश्चर्यचकित हो गई थी। क्या वह पहले से उस नकाब वाली जादूगरनी को जानती थी? सभी सवालों का जवाब आपको इस अंतिम एपिसोड में आज मिलने वाला है। चंद्रकला उस जादूगरनी का चेहरा देखकर एकदम हैरान हो जाती है और घबराहट में बोलती है, ये तो रानी गौतमी है, राजा मगधीरा की चौथी पत्नी, लेकिन इसकी तो मृत्यु हो गई थी, तो यह फिर कैसे जिंदा हुई? यहाँ पर पता चलता है कि वह जादूगरनी राजा मगधीरा की चौथी पत्नी थी और तभी पार्थ को भी कुछ याद आ जाता है।
मुझे भी कुछ याद आ रहा है। दरअसल मैंने महारानी गौतमी को तब देखा था जब वो बहुत पहले रानीपुर गांव में आई थी। वहाँ एक छोटा सा मेला लगा था, वही मेला देखने शायद महारानी वहाँ आई थी। पहले मैं अपनी दादी माँ के साथ वहीं रहता था।
हाँ, मैं वही महारानी गौतमी हूँ। मेरे साथ बहुत गलत हुआ है और मैं उसका बदला लेकर रहूंगी। मुझे बिना गलती के सजा मिली है।
दरअसल महारानी गौतमी दूसरे राज्य की थी। वह महाराजा शांतनु की पुत्री थी। उस समय उनकी पुत्री की सुंदरता की खबर चारों दिशाओं में फैली हुई थी और राजा मगधीरा ने भी उनकी सुंदरता के बारे में सुन रखा था। गौतमी के बारे में सुनने के बाद उनकी तो जैसे नींद ही उड़ गई थी और वह जल्द ही शादी का प्रस्ताव महाराज शांतनु के राज्य में भेजते हैं। तो वहीं दूसरी ओर महारानी गौतमी ने महाराजा मगधीरा के बारे में यह सुना था कि वह काफी क्रूर शासक हैं और हमेशा प्रजा के साथ अन्याय करते हैं, और यह बात बिल्कुल सच थी, इसलिए वह शादी का प्रस्ताव ठुकरा देती है। लेकिन दूसरी ओर महाराजा मगधीरा यह बात सुनकर काफी आक्रोश में आ जाते हैं। उनको लगा कि गौतमी ने उनकी शादी का प्रस्ताव ठुकराकर उनकी बेइज्जती की है और वह उससे बदला लेने की ठान लेते हैं। वे जल्द ही अपने पूरे सैनिकों को तैयार करते हैं और महाराजा शांतनु के राज्य की ओर भेज देते हैं। वह उनके किले में हमला कर देते हैं, जिससे महाराजा शांतनु के किले और उनकी प्रजा को काफी नुकसान होता है। महाराजा मगधीरा की सेना काफी मजबूत थी, इसलिए वह जंग जीत रहे थे। अंत में वह महाराजा शांतनु के सामने एक प्रस्ताव रखते हैं और वह प्रस्ताव उनकी शादी का होता है और ना चाहते हुए भी महाराजा शांतनु इस शादी के लिए मान जाते हैं। वहीं दूसरी ओर गौतमी को यह यकीन नहीं हो रहा था कि कैसे उसकी दुनिया बदल गई। शादी करने के बाद राजा मगधीरा गौतमी से काफी बुरा व्यवहार करते थे, क्योंकि अभी भी उनकी आंखों में गौतमी का किया हुआ ना था और वह गौतमी से बदला ले रहे थे। और यह सब बातें महारानी गौतमी पार्थ और चंद्रकला को भी बता देती हैं। लेकिन आप तो मर गई थी ना, तो अभी तक जिंदा कैसे हो?
जब मैं अपने सारथी मनुप्रिय के साथ बाहर सैर पर गई थी तो मैंने उसे अपनी आप बीती सुनाई। वह मेरी आप बीती सुनकर काफी दुखी हो गया और उसने मेरी मदद करने के लिए हाँ कर दिया। मैंने उससे कहा कि वह जाकर किले में सबको कह दे कि महारानी गौतमी को कोई शेर उठाकर ले गया है, और उसने वैसा ही किया जैसा मैंने कहा। इसके बाद मैं जंगलों में कई दिन तक भटकती रही। मैं अपने पिताजी के किले में वापस भी नहीं जा सकती थी, क्योंकि अगर मैं जाती तो फिर से राजा मगधीरा वहाँ पर आक्रमण कर देता। जंगलों में भटकते भटकते मुझे वहाँ पर एक बूढ़ी स्त्री दिखी जो कि काले जादू टोना टोटका करती थी और उसने मेरी मदद करी यह सारी शक्तियाँ पाने में।
यह सारी बातें जानकर चंद्रकला तो एकदम हैरान हो जाती है।
मैं मानता हूँ महारानी, आपके साथ बहुत गलत हुआ है, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं ना कि आप कन्याओं की जान लेंगी। आपने बहुत सी बेकसूर कन्याओं की जान ले ली है, इसमें उनका क्या कसूर था? आप राजकुमारी चंद्रमुखी को छोड़ दीजिए।
राजकुमारी चंद्रमुखी उस जादूगरनी के किले के अंदर एक कक्ष में बंद है। वह अंदर बैठे हुए सारी बातें सुन लेती है। उन्हें यकीन नहीं होता कि उनके पिताजी ऐसे थे।
ठीक है, मैं राजकुमारी चंद्रमुखी को छोड़ दूंगी, लेकिन मेरी एक शर्त है। बोलो, मेरी शर्त मानोगे तुम?
हाँ, मैं जरूर मानूंगा। मैं यहाँ पर सिर्फ राजकुमारी को बचाने आया हूँ, उनके लिए मैं कुछ भी कर लूंगा।
<laughs> ठीक है, काफी बहादुर हो तुम।
जादूगरनी पार्थ के सामने यह शर्त रखती है कि उसे राजा मगधीरा का कटा हुआ सिर उसके सामने रखना होगा। पार्थ तो पहले ही अचंभे में पड़ जाता है, लेकिन बाद में वह उसे एक उपाय सोचता है और वह जादूगरनी से इस काम के लिए एक दिन की मोहलत मांगता है।
ठीक है, एक दिन ले लो, लेकिन तुम राजकुमारी चंद्रकला को यहीं छोड़कर जाओ। ध्यान रहे, अगर एक दिन से ज्यादा समय लिया तो मैं दोनों को मार दूंगी। <laughs>
और वह वहां से चला जाता है और जैसा उसने वादा किया था वैसा ही करता है। एक दिन बाद वह राजा मगधीरा का कटा हुआ सिर ले आता है। उसने सिर को किसी लाल रंग के कपड़े से ढक रखा था। लाल नकाब वाली जादूगरनी यह देखकर काफी खुश हो जाती है और बोलती है,
वाह वाह, शाबाश, क्या बात है पार्थ, तुमने तो मेरा काम आसान कर दिया। अब जल्दी से इसके सर पर से कपड़ा हटाओ और मुझे देखने दो कि यह उसी का सर है।
हाँ हाँ, क्यों नहीं। देखिए, मैंने आपसे झूठा वादा नहीं किया था महारानी गौतमी, लेकिन आप पहले राजकुमारी को बाहर लेकर आइए।
और जादूगरनी चंद्रमुखी को किले के बाहर ले आती है। राजकुमारी चंद्रमुखी को देखकर पार्थ काफी खुश हो जाता है। चंद्रकला भी वहीं होती है और पार्थ उस लाल रंग के कपड़े को हटा देता है और वह वाकई में राजा मगधीरा का सिर होता है। कपड़ा हटाने के तुरंत बाद वह उस कपड़े से फिर से उस सिर को ढक देता है।
ठीक है, जाओ, तुम सभी आजाद हो। मैं किसी और सुंदर कन्या का अपहरण कर लूंगी। तुम राजकुमारी चंद्रमुखी को ले जाओ। <laughs> लाओ, महाराजा मगधीरा का कटा हुआ सिर मुझे दो।
राजकुमारी चंद्रमुखी जल्दी से अपनी बहन चंद्रकला के पास आती है और उसे गले लगाती है। वे दोनों ही एक दूसरे को देखकर काफी खुश थे और तभी काली माया नगरी में आग लगना शुरू हो जाता है।
अरे अरे, ये क्या हो रहा है? कौन है वह दुस्साहस दिखाने वाला जो मेरी माया नगरी को मिटाने चला है?
दरअसल पार्थ ने रूपसा चुड़ैल को बुलाया था और वही काली माया नगरी को आग में भस्म करने वाली थी और अब काली माया नगरी में चारों तरफ आग ही आग दिख रही थी। उस जादूगरनी का ध्यान आग को बुझाने में लग जाता है और वह अपनी शक्तियों से आग बुझाना शुरू करती है। वहीं दूसरी ओर रूपसा चुड़ैल चुपके से पीछे से आती है। यह सब योजना पार्थ की थी। सबसे पहले रूपसा चुड़ैल अपने शरीर के आकार को काफी बड़ा कर लेती है और इसके बाद वह सभी लोगों को अपनी पीठ पर बिठा लेती है।
अरे रूपसा, जल्दी करो, नहीं तो वो हमें देख लेगी।
और ऐसा ही होता है। जादूगरनी उन तीनों को देख लेती है और तुरंत समझ जाती है कि यह पार्थ की कोई चाल है। वह तुरंत उसके कपड़े से ढके हुए सिर को फिर से देखती है और वह पाती है कि वह तो एक मिट्टी का बना हुआ सिर है जिसको बड़ी कलाकारी के साथ बनाया गया था। वह उसे एक तरफ जोर से फेंक देती है और वह मिट्टी का सिर टूट जाता है और यह देखकर वह काफी गुस्सा हो जाती है और अपनी शक्तियों का इस्तेमाल करके रूपसा को रोकने का प्रयास करती है। हे भगवान, अब क्या होगा? जादूगरनी की शक्तियों के कारण उन तीनों का संतुलन बिगड़ जाता है और तीनों बहुत प्रयास करते हैं नीचे ना गिरने का। तीनों काफी भयभीत हो जाते हैं और कोशिश करते हैं कि वे सभी ना गिरें। पार्थ तो राजकुमारी चंद्रमुखी को बचाने में लगा हुआ था और तभी इसी बीच जादूगरनी अपनी जीभ को लंबा कर लेती है और अपनी जीभ के सहारे राजकुमारी चंद्रमुखी को अपनी ओर खींचने लगती है। छोड़ दे उसे, छोड़ दे उसे जादूगरनी। राजकुमारी चंद्रकला और पार्थ बहुत कोशिश करते हैं राजकुमारी चंद्रमुखी को उसकी लंबी जीभ से बचाने की। राजकुमारी चंद्रमुखी तो बच जाती हैं, लेकिन राजकुमारी चंद्रकला और पार्थ को वह जादूगरनी अपनी जीभ में समेट कर नीचे ले आती है, जहां पर भयंकर आग लगी हुई थी। और इस तरह जादूगरनी के साथ राजकुमारी चंद्रकला और पार्थ की मृत्यु हो जाती है। रूपसा राजकुमारी चंद्रमुखी को उनके किले तक पहुंचा देती है। जैसे ही राजकुमारी किले में पहुंचती है, वह सारी बातें महाराज मगधीरा को बता देती है। महाराजा मगधीरा अपने किए पर काफी शर्मिंदा होते हैं और अपनी बेटी से अपने किए के लिए माफी मांगते हैं। वहीं दूसरी ओर पार्थ की दादी माँ की मृत्यु भी कुछ दिन पहले हो चुकी थी। उनके आशीर्वाद ही था जो कि पार्थ को इस भयानक सफर में काम आ रहा था। और इस प्रकार हम देखते हैं कि पार्थ ने आखिरकार राजकुमारी चंद्रमुखी को बचा ही लिया। Thanks for watching.